कि आपका बेसिकली आने का पर्पस क्या है जीवन के अंदर, कि पैसा बहुत ज़रूरी है लेकिन पैसा सब कुछ नहीं है, पर पैसे के बिना आपका जीवन नहीं है। शुक्र आपको डिज़ायर्स देता है।
हम्म।
शुक्र आपके मन के अंदर बहुत सारी चीज़ों को बढ़ाने का काम कर देता है। अगर आपकी सेक्सुअल लाइफ अच्छी नहीं है तो आपको शुक्रवार के दिन आपको रिलायबल नहीं रहने देता, कमिटेड नहीं रहने देता।
हम्म।
सप्तम हाउस का जो शुक्र होता है वो व्यक्ति को परिवार बहुत अच्छा दे देता है। तो क्या चीज़ है जो शुक्र से नहीं मिल सकती? सच्चा प्रेम शुक्र से मिलता है। मेल है लेकिन वो थोड़ा सा सोचेगा कैसे, एक औरत की तरह सोचेगा, उसमें ममता होगी।
हम्म।
उस चीज़ का आपके अंदर दर्द है, यार ये रिश्ता टूट कैसे गया, ये रिश्ता खराब कैसे हो गया, आपने एक गांठ नहीं बांधी।
ऐसी कौन सी आदत है जो आदमी या इंसान की लाइफ में पैसों पे इम्पैक्ट देती है?
सच्चा प्यार ना मिलना, प्यार में बार बार धोखा मिलना, ये शुक्र ही है। शुक्र को अच्छा करने के लिए आप ग्रीन कलर के पेन से,
मतलब किसी ने जैसे फॉर एग्जांपल मैंने पैसे दे दिए और मेरे को पैसे नहीं मिल रहे मेरे को वापस, बट उसकी कोई रेमेडी है? तो Jai Shree Ram सभी को, Sharma ji ki baithek के एक नए एपिसोड में आप सभी लोगों का स्वागत है। भाई आज फिर से एक बार हमारे साथ में मैम आ चुकी हैं बहुत दिनों बाद। राधे राधे मैम, त्रिशला मैम, त्रिशला माँ।
राधे राधे,
तो कैसी चल रही है मैम लाइफ?
ठाकुर जी की कृपा।
<laughs> अभी थोड़ी देर पहले आपकी लाइफ के बारे में जब पूछा था तब आप थोड़े डिस्टर्ब से चल रहे थे, क्यों? वो उसके बारे में मैं बात करना चाहता हूँ कि क्या ऐसी चीज़ हो रही है आपके साथ जिससे आप थोड़े से डिस्टर्ब हो?
एक्चुअली ना आ, हम लोग, मैंने जैसे आपको बताया कि हमने अपनी जर्नी Podcast से स्टार्ट नहीं करी। जैसे बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर्स हैं जिन्होंने अपनी जर्नी Podcast से स्टार्ट करी है।
ओके।
मेरी जर्नी बहुत पुरानी है Astrology में, और हमने इतने सालों में जिस तरह के लोगों को, जिस तरह के आ, अपने साथ लोगों को आते जुड़ते देखा है, Astrology को समझते देखा है, अब मैं उसके बिल्कुल विपरीत चीज़ें देख रही हूँ।
हम्म।
एक नई दुनिया,
ओके।
Podcast के बाद एक बहुत नई दुनिया देख रही हूँ जिसमें जागरूकता है, जिज्ञासा है कि हमें ये जानना है अपने बारे में, हमें ऐसा पता होना चाहिए हमारे बारे में, लेकिन उस चीज़ को लेके धैर्य,
हम्म।
अपने अंदर किसी चीज़ के साथ जुड़ने का, चाहे वो अध्यात्म हो, चाहे वो ज्योतिष हो, चाहे वो गुरु हो, चाहे वो ईश हो, कोई भी एक आपके पास में आशीर्वाद है किसी का, उससे जुड़ने का पेशेंस नहीं है।
हम्म।
अब वो पेशेंस नहीं होने की वजह से क्या होता है कि भटक रहा है व्यक्ति और ज़्यादा विचलित हो गया है। जितना संभल जाना चाहिए था ज्ञान को प्राप्त करके, वो और ज़्यादा विचलित होता जा रहा है।
हम्म।
अरे ये तो ये कैसे, अरे ये तो ये कैसे। तो वो चीज़ें थोड़ी सी वो शायद मुझे, मैंने कहा ना मैं कलयुग में सतयुग का इंसान बहुत गलत हूँ, मुझे थोड़ा सा ये चीज़ अच्छी नहीं लगती, क्योंकि ये बहुत आपके जीवन को बनाने का एक बहुत अच्छा हेल्पिंग हैंड है ज्योतिष, हर दृष्टि से।
हम्म।
आप काम में ले लीजिए, आप परिवार में ले लीजिए, आप अपनी पढ़ाई में ले लीजिए, आप अपने स्वास्थ्य में ले लीजिए, हर एक सेक्टर के अंदर ज्योतिष आपको बहुत मदद कर सकता है, आपके साथ बहुत अच्छे से काम कर सकता है। लेकिन हो क्या रहा है, उसके विपरीत हो रहा है, इंसान भटकता जा रहा है, ऐसा लग रहा है।
इंसान को बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल रही है ना। आप एक चीज, एक बंदा एक रेमेडी बता रहा है, दूसरा बंदा दूसरी रेमेडी बता रहा है, तो मेरे को ऐसा लगता है कि इंसान थोड़ा कंफ्यूज भी हो गया है।
तो आपको ट्राई करना चाहिए। आप पहले एक व्यक्ति, किसी को भी, मैं ये नहीं कह रही कि मेरी ही करो, लेकिन आप किसी एक व्यक्ति की एक रेमेडी ट्राई करो और थोड़ा सा वक्त दो कि वो चीज़ आपके साथ काम कर रही है या नहीं कर रही है।
हाँ। हाँ हाँ। हम्म।
अगर नहीं कर रही है देन दूसरे की ट्राई करो। एक साथ में सारी तरह की चीज़ें खाने की कोशिश मत करो, पेट खराब हो जाएगा।
हाँ, हो सकता है ये, मेरे को ऐसा लगता है यही चीज़ हो रही है जिसकी वजह से अम, अभी फ़िलहाल ऐसा आपके साथ हो रहा है।
हाँ,
बाकी लाइफ अच्छी चल रही है मैम?
बहुत बढ़िया।
मैम मैं एक चीज़ जानना चाह रहा हूँ, बहुत सारे बंदों का ना, मतलब मेरे को खुद नहीं पता, मैं ना जितने भी आपसे क्वेश्चन पूछूंगा ना वो अपने रिगार्ड में पूछूंगा, क्योंकि मेरे को वो चीज़ जानने में मैं थोड़ा उत्सुक हूँ उसमें ना।
ठीक है जी।
लाइफ में लोगों को पता नहीं वो लाइफ में आए क्यों हैं, एंड यही सेम चीज़ मैं अपने ऊपर सोच रहा हूँ कि यार मैं कभी-कभी ये सोचता हूँ कि हम क्या यहाँ पे पैसा कमाने आए हैं लाइफ में, क्योंकि अगर मेरे को कुछ भी काम करना है, इवन मेरे को मंदिर भी जाना है तो भी मेरे को पैसा चाहिए।
हम्म। पैसे की ज़रूरत है। हम्म।
तो इसके बारे में बताओ, कैसे पता कर सकते हैं हम कि हम लाइफ में आए क्यों हैं और ये क्या हम सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाने आए हैं?
देखिए, एक आपका जो चार्ट होता है, अगेन फिर वही चीज़ आ जाती है, इसके अंदर Astrology आपकी हेल्प करती है कि आपका बेसिकली आने का पर्पस क्या है जीवन के अंदर।
हम्म। हम्म।
आपका कर्म केवल पैसा कमाना है और पैसा कमा के अपने इर्द गिर्द के जो 10 15 20 लोग हैं आपके परिवार के, उनके लिए आपको सुविधाएं जुटाना है, उनका पालन पोषण करना है, उनके खाने का, उनके पीने का, उनकी पढ़ाई का, उनके रहने का, उनकी दवाइयों का, इनका सबका आपको अपनी तरफ से पूरा उनको जुगाड़ करके दे देना है कि अब मैंने अपनी ड्यूटी पूरी कर दी।
हम्म। हम्म।
और यही एक हमारा बेसिक आने का कारण है और हम इसीलिए आए कि हम कमाएं और हम सबको खुश रखें।
ओके। बट कहीं ना कहीं ये भी लिखा है ना कि पैसा मोह माया है, इससे थोड़ा दूर रहो और ये वो।
मोह माया है, ठीक है, लेकिन इसके बीच में आप अपने आप के लिए जो आपको पसंद है उस पैसे को आप उस चीज़ यूज़ करके अपने मन की भी चीज़ें कर सकते हैं जो आपको पसंद है। जैसे बहुत सारे लोगों के अंदर बहुत कलाएं होती हैं, उन्हें पेंटिंग बहुत पसंद है या उन्हें डांस बहुत पसंद है या उन्हें गाना बहुत पसंद है।
हम्म। हम्म।
अलग-अलग लोगों के अंदर अलग-अलग क्षेत्र की अपनी जो भी उनके अंदर अपनी कला है वो उस कला से जुड़े होते हैं, उन्हें वो चीज़ बहुत पसंद होती है, कनेक्शन होता है उनका।
हम्म।
तो आप अपने द्वारा कमाए गए पैसे को आप उसके ऊपर भी स्पेंड कर सकते हैं, आप वो चीज़ें भी कर सकते हैं जो आपको पसंद है। आजकल तो बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो अपनी कला को ही अपना प्रोफेशन बना ले रहे हैं, जो वो करना चाहते हैं, जो उनको पसंद है, जिसमें से मैं भी एक ब्लेस्ड बच्चा हूँ कि मुझे अपने ही कार्य में जिसमें मुझे सबसे ज़्यादा मज़ा आता है उसी से मुझे अपना जीवन यापन करने का एक मौका मिला है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसा है कि पैसा बहुत ज़रूरी है, लेकिन पैसा सब कुछ नहीं है। पर पैसे के बिना आपका जीवन नहीं है।
हम्म।
हर इंसान ये नहीं कह सकता कि मैं बिना कम पैसों के या बिना पैसों के मैं जीवन यापन कर लूँगा।
हम्म।
फिर आपके जो स्ट्रगल्स हैं वो अलग तरह के आ जाएंगे जीवन को चलाने के लिए। तो पैसा आपके जीवन को चलाने के लिए सहायता करता है, मदद करता है, आपको बहुत सारी सुविधाओं के साथ अपने कार्य को करने के लिए एक तरीके से वो आपका हेल्पिंग हैंड है। आप पैसा कमाएंगे तभी आपकी बुद्धि खुल पाएगी, तभी आप चार चीज़ें और करने की सोच पाएंगे। लेकिन बहुत सारे लोगों का क्या होता है, वो पैसा कमा के सिर्फ और सिर्फ ये चाहते हैं कि ये हमारे लिए काम आए।
हम्म।
मेरा ऐसा सोचना है कि आपको कुछ भाग अपने लिए रखना चाहिए और कुछ भाग उस पैसे का वापस से लगा देना चाहिए जन कल्याण के लिए।
हम्म।
फिर उसमें धर्म भी आ जाता है, फिर उसके अंदर आप कुछ लोगों को एजुकेशन के तौर पर भी उसको हेल्प कर सकते हो, कहीं पर आप दवाइयाँ जाकर दे सकते हो, उनकी मदद कर सकते हो।
ओके। हम्म।
अगर आपके पास अच्छा पैसा है तो आप लोगों को रहने के लिए घर दे सकते हो। तो बहुत सारे तरीके हैं। और रीज़न क्या है हमारे जीवन में आने का, ये तो एक बहुत बड़ी रिसर्च है जिसके लिए पता नहीं कितने लोगों ने घर बार त्यागे हैं और जाकर साधनाओं में लुप्त हो गए कि हम आए ही क्यों हैं इस जीवन के अंदर। लेकिन हम इस जीवन के अंदर ना एक कर्म तो करने आए हैं।
हम्म।
और कर्म हमें करने ही हैं, हम भाग नहीं सकते कर्मों से। जैसे कई लोग ये कहते हैं कि अब हमारा मन नहीं है ये सब करने का।
वो कर्म कैसे पता चलेंगे कि भाई ये कर्म करने आए हैं हम यहाँ? और
कर्म अगर हम Astrology की हेल्प लेंगे तो पता चलेगा कि हम क्या कर्म करने आए हैं, और नहीं तो फिर उस इंसान को स्वयं आत्ममंथन करना पड़ेगा इस चीज़ के लिए कि वो क्या कर्म करने आया है।
ओके। हम्म।
अपनी स्पिरिचुअल ग्रोथ को आपको इतना बढ़ाना पड़ेगा, इस लेवल तक लाना पड़ेगा कि आपको स्वयं ठाकुर जी ये चीज़ दिखाने लग जाए कि भाई आपको ये कर्म करना है, आप इसके लिए आए हो जीवन में। कुछ देश, दशा, काल, समय, ये सब चीज़ें भी निर्धारित करती हैं कि आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है।
हम्म।
जैसे कि आप अब एक चीज़ देखिए, जब हमारा देश आज़ाद नहीं हुआ था उस समय अनगिनत नौजवानों ने अपने लाइफ का ये उद्देश्य बना लिया था कि हमें तो किसी भी तरीके से आज़ादी चाहिए, और उन्होंने अपने जीवन को उस चीज़ के लिए झोंक दिया।
हम्म। हम्म। लक्ष्य बना लिया।
उन्होंने कुछ नहीं देखा कि हमें कुछ कमाना है, हमें माँ बाप को पालना है, हमें शादी करनी है, हमें बच्चे करने हैं, कुछ नहीं, हमें सिर्फ आज़ादी चाहिए, क्योंकि उस समय की वही डिमांड थी।
हम्म।
और उन्होंने उस चीज़ को अपना उद्देश्य बनाया, अपना लक्ष्य बनाया और लग गए, उस राह पर चल दिए।
हम्म।
बहुत छोटी-छोटी उम्र में शहीद हो गए बच्चे, पर उनको उस समय ये लगा कि यही हमारा ध्येय है, हमें यही करना है और इसी से हमारे जीवन में आने का हमारा लक्ष्य पूर्ण हो पाएगा। तो बहुत सारी चीज़ें ना दशा, काल, इन सब पर भी निर्भर करती हैं कि उस समय की स्थिति परिस्थिति कैसी है, किसको आपकी ज़्यादा ज़रूरत है।
हम्म।
पर एक इंसान होने के नाते मैं हमेशा ये बात कहती हूँ कि हर व्यक्ति के अंदर सब कुछ समाहित होता है। एक आदमी ही है जो मनुष्य जीवन में आकर बहुत सारी क्रियाएं कर सकता है, इसीलिए उसको मनुष्य जीवन मिला है। मल्टीटास्किंग जो होते हैं ना, वो एक इंसान ही है, जानवर नहीं हो सकते, इंसान ही हो सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो आपकी बुद्धि, आपका बल, आपका मन और आपकी आत्मा आपको जिस समय निर्धारित में जो कार्य करने के लिए प्रेरित करती है, वो कार्य करना उस समय आपका आने का देह है।
हम्म। ओके। पर ये दशा भी चेंज होती रहती है धीरे धीरे।
मन स्थिति चेंज होती रहती है, मन स्थिति चेंज होती है, हर इंसान की चेंज होती है समय के साथ, परिस्थितियों के साथ, अनुभवों के साथ।
चेंज होती रहती है। हम्म।
कुछ लोगों को बहुत कड़वे अनुभव होते हैं तो वो लोग कहते हैं अरे नहीं नहीं हम नहीं ये सब करेंगे।
हम्म।
बहुत सारे बच्चे हैं जो जाते हैं इंडस्ट्री में गए या किसी शो में गए और वहाँ पे जाकर उनके साथ कुछ अलग सा व्यवहार हुआ तो उनको लगा नहीं ये दुनिया हमारे लिए नहीं है, हम यहाँ नहीं रह सकते।
हम्म। हम्म।
तो आपको स्थितियाँ बहुत कुछ अनुभव कराती हैं, दशाएं बहुत कुछ आपको अनुभव कराती हैं, परिस्थितियाँ बहुत अनुभव कराती हैं। उससे इंसान के मन के विचार, मन की गति, मन के भाव सब बदल जाते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनसे अगर आप बात करेंगे, आप उनसे कहेंगे कि भाई प्रेम के बारे में बोलिए, प्यार के बारे में बोलिए, तो वो आपको कहेंगे बेकार चीज़ है, बकवास चीज़ है, बात ही मत करो, कुछ नहीं होता। क्यों? क्योंकि उनका अपना एक्सपीरियंस बहुत बुरा रहा है।
हम्म।
आज के युग में आप देखिए ना, बच्चे, आप उनसे ये कहिए शादी, तो वो कहेंगे नहीं भाई शादी की बात मत करिए, शादी से बहुत डर लगता है, शादी दुनिया का सबसे बुरा काम है। उनका अनुभव या घर की जो वो रोज दिन के अपने घरों में लड़ाई झगड़े देख रहे हैं, हमने शायद अपने माँ बाप को बहुत सुखद वैवाहिक जीवन में देखा है।
हाँ। हम्म।
हमने देखा है कि वो दोनों कैसे एक दूसरे के पूरक बने रहे हैं, एक को कठिनाई आई है तो दूसरा कैसे उसकी ढाल बन के खड़ा हो गया।
हम्म।
हमने अपने माँ बाप को उस स्थिति में देखा कि सुबह की चाय वो कभी उनके एक दूसरे के बिना नहीं हो सकती थी।
हाँ, साथ में साथ में पीते हैं।
घड़ी की सुइयों के साथ मम्मी का श्रृंगार चालू हो जाता था कि अब कंघी कर लेती हूँ, अब साड़ी अच्छे से बांध लेती हूँ। पूरे दिन चाहे वो नाइटी में बैठी हैं, लेकिन वो शाम होते होते उनको ये होता था कि अब पापा आ रहे हैं तो अब मैं थोड़ा सा पाउडर वाउडर लगा के, अब तो चला थोड़ा सा दौर हट गया उन चीज़ों का।
हाँ, वो
पहले पूरे गले पे पाउडर वाउडर शाम को लग के और मुंह पे पाउडर वाउडर लग के और अच्छे से कंघी वंघी करके और वो चाय चढ़ा देती थी कि अब आने वाले हैं पापा तो साथ में बैठ के चाय पियेंगे।
हाँ।
तो ये एक अलग तरह का प्रेम है जी, और ये एक अलग तरह का अनुभव है।
चाय हम्म।
वो क्या अनुभव करती हैं, क्या उस, और ये एक दिन दो दिन होते नहीं देखा हमने, ये हमने शायद अपनी ज़िंदगी का एक नियम बना लिया कि ये होना ही है, घड़ी की सुई इधर से उधर हो जाए लेकिन मम्मी का ये रूटीन तो चलना ही है।
हम्म। हाँ। हम्म।
तो देखिए वो एक प्रेम हमने देखा एक पति पत्नी के बीच में कि एक आ रहा है तो दूसरे को कितनी खुशी है, कितना सुकून है कि चलो वो घर में आ रहे हैं तो अब मुझे संवरना है, मुझे किसी के लिए श्रृंगार करना है।
हम्म। हम्म।
वो नारी का वो एक भाव, वो आंखों में वो चमक, जबकि सुबह ही गए हैं शाम को आ रहे हैं वापस, लेकिन गजब, मतलब हैट्स ऑफ है उस चीज़, अब नहीं देखने को मिलता।
वो अब नहीं देखने को मिलता। हम्म।
होता होगा कहीं कहीं किसी किसी घरों में, हाँ होता होगा।
हाँ, गांव में होता है अभी भी।
हमारे यहाँ थोड़ा अलग तरह का अनुभव है लेकिन है हमारे यहाँ भी।
हाँ।
तो हमारे लिए वो शादी बहुत अलग चीज़ थी कि एक कोई है जिसके साथ आप चाहे बात भी नहीं कर रहे हो, एक साइलेंस चल रही है, सामने आमने बैठे हैं, पापा आए हैं, पापा के हाथ में कप है, मम्मी के हाथ में कप है, बात कुछ नहीं हो रही है, लेकिन ना एक बहुत माहौल एकदम शांत हो गया है।
हम्म। हम्म।
मैं शाम को ये बना लूँ खाने में, हाँ बना लूँ।
मतलब क्या क्या पूछा जा रहा है और क्या बताया जा रहा है वो। लेकिन उतनी सी चीज़ में वो बना के मम्मी को खुशी हो जाती थी और पापा को खा के तो पता नहीं कितनी खुशी हो जाती थी। वजन बढ़ गया हमारे पापा का खा खा के।
बताते नहीं थे और बताते नहीं थे। <laughs> बताते नहीं हो मम्मी को अच्छा अच्छी बनी है, हाँ ठीक बनी है।
हाँ, नमक कम है, कोई बात नहीं। आजकल मेरे को लग रहा है मेरे को ही नमक ज़्यादा खाने की इच्छा हो रही। तो बहुत छोटी-छोटी सी चीज़ें होती हैं और इनके अंदर बड़ा अलग ही तरह का प्रेम झलकता है। मतलब ऐसे उनको नहीं पता कि मम्मी को कौन सा कलर पसंद है या क्या है, लेकिन पर्टिकुलर ये साड़ी ना ये तुम पे फबती है।
हम्म।
अब मम्मी से पूछा आपका फेवरेट कलर, तेरे पापा को मेरे ऊपर ब्लू कलर अच्छा लगता है ना, ब्लू कलर ही होगा मेरा फेवरेट कलर। तो ये ये जो प्रेम है ना, ये बहुत अलग तरह का प्रेम था और इसको लेके एहसास बहुत अलग तरह का था। और मतलब मुझे नहीं पता उन दोनों को तो क्या फील होता होगा, हम बच्चों को बड़ा गुदगुदापन फील होता था कि यार इतने उससे खुश हो जाता है इंसान, इतनी सी खुशियाँ हैं, यही छोटी-छोटी सी ज़िंदगी के अंदर खुशियाँ हैं।
हम्म।
तो हमारे लिए शायद अ, वो चीज़ ना शादी बहुत अहम थी, क्योंकि हमारे माँ-बाप ने हमको वही प्रेजेंट की शादी कि बहुत सुखद चीज़ है और उन वो आ जाते हैं तो चेहरे पे रौनक आ जाती है।
हम्म।
और फिर वो गालिब का एक शेर है ना कि उनके आ जाने से जो आ जाती है चेहरे पे रौनक, लोग समझते हैं कि मरीज़ का हाल अच्छा है। तो वो वाली बात यहाँ पर भी लागू हो जाती थी कि मतलब पता है कि मम्मी खुश है, इसका मतलब पापा ने आज कोई ऐसी बात कह दी है जो मम्मी को बड़ा प्रसन्न कर गई है।
हम्म। हम्म।
तो वो बहुत अलग तरह का एक टच, एक अलग तरह का इमोशन। तो जहाँ पर बात होती थी ना इमोशंस की, फीलिंग्स की, केयर्स केयर की, तो मुझे लगता है हमें ऐसा लगता था कि एक शादी ही है जो आपको ये सब कुछ चीज़ पूर्ण करके देती है। चाहे हमने आज तक कभी मम्मी को पापा से कभी सोना बाबू कहते नहीं सुना, ना पापा को कभी सुना कि अरे मेरी बेबी <laughs> ऐसा कभी नहीं सुना। लेकिन वो मम्मी को चाहे घर के नाम से पुकारते थे, गुड्डी ये कर देना, गुड्डी वो कर देना।
हम्म।
तो वो वो जो गुड्डी नाम ही पापा लेते थे ना मम्मी का, वही उनके लिए सोना बाबू होता था।
हम्म।
और उनको ये लगता था ये नाम बोलने का अधिकार ना सिर्फ मेरे पति को है।
हम्म।
तो बहुत अलग फीलिंग था। तो उसको लेके शायद मुझे ऐसा लगता है कि उस दौर के जो लोग थे उनके लिए शादी बहुत अहम होती थी और शादी को निभाना और ज़्यादा अहम होता था, क्योंकि वो वही देखते हुए आ रहे थे।
हम्म।
अब क्या हो गया है कि शादी का बहुत अलग-अलग तरह का रूप आता जा रहा है। बहुत टूटती हुई शादियां लोग दे रहे हैं, देख रहे हैं अपने आसपास में, अपनी यारी दोस्ती के अंदर, अपनी रिश्तेदारी के अंदर। तो बच्चों के अंदर डर हो गया है।
हम्म।
अब अगर मैं बहुत दूर ना जाऊं, मैं तो अपने ही इर्द गिर्द बात करूं, तो मेरे साथ में ही बहुत सारी बच्चियां जो ये कहती हैं पहले हम ना अपने पैरों पे खड़े होंगे, तब हम सोचेंगे कि हमें शादी करनी है या नहीं करनी है।
हम्म। हम्म।
तो उनके लिए ना एक अब बहुत बड़ी चीज़ हो गई है, पहले खुद को सिक्योर्ड करना।
और ये इनसिक्योरिटी पहले भी थी, ऐसा नहीं है हमारे दौर में नहीं थी, ऐसा नहीं है हमारी मम्मी औरों के में नहीं थी, उनके तो और ज़्यादा थी, वो तो बेचारी पढ़ी लिखी नहीं थी, उनको और ज़्यादा थी।
हम्म। हम्म।
लेकिन उनको ना कहीं ये सिक्योरिटी थी अपने अंदर कि माँ बाप ने ब्याह किया है ना, तो अब अब सब जिम्मेदारी या तो ससुराल वालों की है या माँ बाप की है, हम इस बात की टेंशन नहीं लेंगे।
कुछ सोच समझ के किया है।
पर अब परिस्थितियाँ देख देख के मतलब दो दो दिन में शादियाँ टूट रही हैं, लड़कियाँ वापस घर आके बैठ जा रही हैं, शादी के बाद लड़कियों के साथ जैसा व्यवहार हो रहा है, बेचारी बच्चियाँ इतनी इनसिक्योर हो गई हैं कि उनको ये लगता है हमें अगर एक लिपस्टिक भी लेनी है ना तो हमें किसी के सामने ऐसे हाथ ना फैलाना पड़े, हम पहले अपनी खुद की अर्न करी हुई कमाई को अपने लिए रखेंगे और उसी से हम चीज़ें करेंगे और जीवन यापन करेंगे।
हम्म।
कल को कोई ये ना कहे तुम्हारे माँ बाप ने ये नहीं किया,
हम्म।
ये शब्द नहीं सुनना कि तुम्हारे माँ बाप ने नहीं किया, हम खुद अपने आप कमा लेंगे।
पहले जैसे आप अभी बता रहे थे ना, तो घर पे क्या बोलते थे ना कि तू, मतलब मेरे पापा और दादा दादी जो मैंने सुना है कि तू घर संभाल, मैं बाहर का देखता हूँ, मैं पैसे कमाता हूँ। तो आज के टाइम में अब दोनों साथ ही कमाते हैं, साथ ही खाते हैं, बट उसी वजह से भी कुछ होता है कि जो इतने ज़्यादा डिवोर्स हो रहे हैं, क्योंकि पहले के टाइम में इतने डिवोर्स नहीं होते थे।
हाँ, मतलब पहले ऐसा माना जाता था कि भाई औरतें घर से बाहर नहीं जाती थी, वो सेल्फ डिपेंडेंट नहीं होती थी, तो वो जो भी होता था, जैसी भी स्थितियाँ होती थी, वो बर्दाश्त करती रहती थी।
हम्म।
अब आज की जो स्त्रियां हैं वो बाहर जा रही हैं, उनके अंदर एक शक्ति अपनी अलग तरह की आ रही है काम करने की, पैसे की, जो भी आप बोले, उसकी वजह से उनके, हाँ, तो उनका दिमाग चढ़ गया, ऐसा बोला जाता है।
कहीं ना कहीं वो अलग अलग बंदों से भी मिल रहे हैं इंसानों से। एग्जैक्टली।
पर मेरा ऐसा मानना है कि देखिए, रिश्ता निभाने के लिए जब आदमी बाहर जाता था, आप पुराने अगर आदमियों को भी देखें तो अगर वो बाहर कमाने जाते थे और औरतें घर में अगर पीछे से चीज़ें संभाल रही होती थी, तो एक विश्वास की डोर तो वहाँ भी होती थी, एक भरोसा वहाँ भी होता था।
हम्म। हम्म।
तोड़ना चाहते तो वो वहाँ भी तोड़ सकते थे, ठीक है।
हम्म।
कमी कहीं नहीं है, अगर इंसान बिगड़ जाए ना तो उसके लिए कोई कमी नहीं है। सुधरने के लिए आपके पास रास्ते नहीं है, बिगड़ने के लिए तो हर चौराहे पे कोई ना कोई खड़ा है, हर चौराहे पे कोई ना कोई खड़ा है।
हजारों रास्ते हैं। <laughs>
तो देखिए, ये बात तो मेरे हिसाब से ना ये सिर्फ एक बहाना है। बात बाकी ये है कि अगर औरत भी बराबर से कमा रही है तो एक तरीके से आदमी को ही हेल्प हो रही है, क्योंकि आप 10 साल में जो अर्जित करते हैं, अब आपकी जो वाइफ है वो आपके साथ कर रही है, तो वही चीज़ आपने 5 साल में अर्जित कर ली।
हम्म। पाँच साल में कर ली।
हमारे पापा ने, हम कॉलेज में आ गए थे तब गाड़ी सोची कि अब अब गाड़ी लेते हैं।
हम्म। हम्म।
हम लोगों ने अभी गाड़ी सोच ली, हमारे बच्चों ने बहुत स्कूल टाइम में ही देख लिया कि मम्मी पापा ने गाड़ी ले ली है।
हम्म।
तो देखिए फ़र्क है, है ना। थोड़ा सा मेरे को ऐसा लगता है ये चीज़ को अगर थोड़े पॉजिटिव वे से सोचे ना, तो जैसे मैं और मेरे हस्बैंड बात करते हैं हमेशा, हमारा एक प्लान है, हम लोगों ने अपना एक प्लान कर रखा है कि हम 50 तक काम करेंगे।
हम्म। हम्म।
और दिन रात काम करेंगे।
हम्म।
मतलब ऐसे काम करेंगे कि उसमें फिर काम के ऊपर हम किसी चीज़ को नहीं रखेंगे। कभी ये नहीं कहेंगे कि हमें हॉलीडेज़ पे जाना है या हमें कुछ और करना है, नहीं। और 50 कंप्लीट होते होते हम अपने ठाकुर जी का एक मंदिर बना लेंगे।
हम्म।
उसके बाद हम ठाकुर जी की सेवा करेंगे।
हम्म।
और चूँकि ये तो मेरे ब्लड में Astrology तो मैं छोड़ नहीं सकती, लेकिन मैं बहुत ही सिलेक्टेड उसके बाद अपने मन से सिलेक्टेड काम करूँगी।
हम्म।
मैं काम के पीछे नहीं जाऊँगी, काम जैसा भी होगा धीरे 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 अपना करती रहूँगी, लेकिन तब मैं अपने हस्बैंड के साथ ना दुनिया घूमूंगी।
बट ये मतलब आई माइट बी रॉन्ग, मैं ये नहीं सोचता क्योंकि हमें खुद नहीं पता ना, हमें हमने कल तो नहीं देखा, हम आज में जीना है, जी रहे हैं और जीना भी आज में ही चाहिए। अब हो सकता है आपकी थिंकिंग और मेरी थिंकिंग में वो जो डिफरेंस है वो यहीं पे ही पता चल रहा है, क्योंकि मैं जो सोचता हूँ कि भाई मैंने कल नहीं देखा, मैं आज जीता हूँ ना, जिस हिसाब से जीना चाहता हूँ, जैसे मेरे को बाहर जाना है, जैसे मेरे को वाइफ के साथ जाना है या कहीं भी कुछ भी काम करना है, तो मैं आज में जीना चाहता हूँ। मैं ये नहीं सोचता कि मैं पचास साल बाद या पचास की उम्र के बाद मैं काम करूँगा या नहीं करूँगा, कुछ भी ऐसा नहीं, ऐसा कुछ प्लान नहीं किया हुआ, क्योंकि मुझे भी नहीं पता और अ, किसी को भी नहीं पता कि वो पचास साल तक रहेगा या नहीं रहेगा। तो क्या ये सही नहीं है अभी सोचना जो आप मतलब?
नहीं, सोच के तो चलना पड़ेगा ना। लोग कहते हैं कि फ्यूचर के बारे में मत सोचो।
तो उसी भी आ हाँ।
नहीं नहीं नहीं, फ्यूचर को एक अपना एक प्लान तो सेट करके रखो ना, गोल तो सेट होना चाहिए ना आपका।
हाँ हाँ।
अगर मैं यही गोल सेट नहीं करूंगी कि मुझे इतने टाइम में अपने ठाकुर जी का मंदिर करना है, तो तो मुझे ये नहीं पता कि मैं सत्तर साल तक भी करूंगी कि नहीं करूंगी।
नहीं, वो आप गो, वो आपका गोल ठीक है, बट मेरा बस एक क्वेश्चन है कि उसमें जब आप ये बोल रहे हो कि मेरे को आप पचास के बाद ही काम नहीं करोगे, उससे बीच में आप सिर्फ पचास साल तक आप काम करोगे, दिन रात काम करोगे, बट आपको उस टाइम भी तो जीना है ना लाइफ।
तो हाँ, तो तब तक उसके बाद का सोच रखा है ना कि भाई तब तक बच्चियां दोनों ब्याह के अपने घर चली जाएंगी, हम दोनों हस्बैंड वाइफ रह जाएंगे, फिर हम एक दूसरे को टाइम देंगे। अभी क्या होता है, अभी आ,
बट वो आपने ये नहीं सोचा कि वो टाइम तो अभी भी देना चाहिए अच्छे से, मतलब आप दो दिन काम कर लिया आपने एक दिन।
अभी देखिए, आप थोड़ा सा मैं आपको इसके अंदर बता देती हूँ शर्मा जी, होता क्या है, अभी जो हमारा टाइम पीरियड है, इस टाइम पीरियड में हम पर्टिकुलरली मैं जो काम करती हूँ और मेरे हस्बैंड भी सेम काम करते हैं, उनका तो और ज़्यादा खतरनाक थोड़ा सा मुझसे काम है।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ।
तो आ, हम दोनों मिलके जो काम करते हैं, हमारे साथ इस समय एनर्जीज बहुत ट्रांसफ़र होती हैं।
हम्म।
हम लोगों की नेगेटिविटीज़ बहुत लेते हैं, हम लोगों के कर्मास बहुत अपने ऊपर लेते हैं।
हम्म। हम्म।
अभी हमारी उम्र है कि हम उस चीज़ को शायद झेल रहे हैं, अपने पूजा पाठ से, अपने मंत्रों से, अपनी दिनचर्या से हम उन चीज़ों को अपने साथ में कहीं ना कहीं अभी खपा ले रहे हैं, है ना।
ओके। हम्म। हम्म।
तो वो चीज़ हमको अभी उतना हार्म नहीं कर रही। फिफ्टीज़ के बाद मुझे नहीं पता कि क्या मैं सेम कंडीशन पे होंगी कि मैं इतनी सारी चीज़ों को अपने ऊपर ले सकती हूँ।
हम्म।
अगर ले सकती हूँ तो मैं करूँगी, मैंने मना नहीं किया कि
अच्छा, उसके बाद भी कंटिन्यू करोगे फिर?
काम करूँगी, लेकिन ऐसे काम नहीं करूँगी जैसे अभी करती हूँ।
हम्म।
अभी तो मुझे कुछ नहीं पता होता, मतलब अगर मुझे 24 घंटे किसी का सॉल्यूशन में लगाना है तो मैं 24 घंटे सॉल्यूशन में लगाऊंगी।
मैम, एक इंसान के जीवन में लक्ष्मी और सक्सेस ए किस तरीके से अट्रैक्ट कर सकते हैं?
<clears throat> हमारे ग्रहों में जो शुक्रदेव हैं वो हमें माँ लक्ष्मी का भी आशीर्वाद देते हैं, सक्सेस का भी देते हैं और अट्रैक्शन का भी देते हैं।
हाँ जी। हम्म।
तो अगर कोई अपनी कुंडली के शुक्र को समझ के उसके मुताबिक कार्य करने लगे तो ऐसे व्यक्ति के जीवन के अंदर माँ लक्ष्मी का भी आशीर्वाद होता है, सक्सेस भी मिलती है और साथ ही साथ में अट्रैक्शन भी बढ़ता है।
हम्म। हम्म।
शुक्र अपने आप में अट्रैक्शन देते ही हैं, खास करके अगर शुक्र का कॉम्बिनेशन हो जाए चंद्रमा के साथ तो ऐसा व्यक्ति तो अपनी बातों से, चाहे वो दिखने में कैसी भी पर्सनालिटी हो, लेकिन अपनी बातों से किसी को भी सम्मोहित कर सकता है।
ओके। हम्म। अच्छा।
कैसी भी पर्सनालिटी हो वो, हाइट में छोटे हैं, थोड़े हैवी हैं, नहीं जाते जिम, बहुत हैंडसम नहीं है, लेकिन ऐसे व्यक्ति से प्रभावित बहुत जल्दी हो जाते हैं लोग।
शुक्र का कुछ नंबर भी होता है जिससे वो पता करे?
छः नंबर होता है शुक्र का, जो शुक्र का Numerology के हिसाब से नंबर है।
ओके।
और शुक्र जब कुंडली के अंदर किसी के दूसरे, छठे, आठवें या बारहवें भाव में बैठ गया तो ऐसे व्यक्ति को अपने शुक्र को बहुत सात्विक रखने की जरूरत होती है।
हम्म।
सात्विक का मतलब शुक्र जो है ना वो आपको विलासता देता है, शुक्र आपको डिजायर्स देता है, शुक्र आपके मन के अंदर बहुत सारी चीज़ों को बढ़ाने का काम कर देता है।
हम्म।
दो बेडरूम के घर में रह रहा हूँ, नहीं यार कम से कम पांच बेडरूम का घर होना चाहिए। यहाँ रह रहा हूँ, नहीं यार अच्छी सोसाइटी में होना चाहिए। शुक्र ऐसे आपके मन के अंदर आपको लोभ देगा, ठीक है। लेकिन अगर आपके इन भावों में जो मैंने बताया वहां अगर शुक्र विराजमान है, बिल्कुल आपका लक्ष्य होना चाहिए कि मुझे ये करना है, आपको मिलेगा भी।
हम्म।
ऐसे लोगों को मिलता भी है, ऐसा नहीं कि नहीं मिलता है।
हम्म।
बहुत इजीली ऐसे लोग अपने सोचे हुई चीज़ों को कर भी पाते हैं, इनकी चीज़ें बहुत जल्दी मैनिफेस्ट हो जाती हैं।
हम्म।
परंतु आपको लाइन जो है, रास्ता जो है वो बहुत अच्छा और सात्विक रखना पड़ेगा।
ओके।
अगर आपने गलत तरीके से पैसा कमाने की कोशिश करी, पैसे को गलत तरीके से प्रयोग करने की कोशिश करी, आपने पैसा कमाया, उसके बाद में आप चले गए चार दिन टूर मनाने, वहाँ जाकर आप बढ़िया पब्स में जा रहे हैं, दारू पी रहे हैं, घूम रहे हैं, है ना, लग्जरी को आप अपनी लाइफ के अंदर पूरी तरीके से एंजॉय कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो धीरे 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 करके आप क्या पाएंगे कि पैसा तो आपके पास आ रहा है, लेकिन उतना ही आ रहा है जितनी आपकी ज़रूरत है।
हम्म। तो इसको ठीक कैसे करें?
दस हज़ार की ज़रूरत है तो दस हज़ार ही आएंगे। पैसे को आने दीजिए, संचित होने दीजिए।
ओके।
लक्ष्मी जी जो हैं वो बहुत अलग-अलग रूप में हमारे साथ होती हैं, तो इन भावों में बैठा हुआ शुक्र चंचल लक्ष्मी देते हैं, लक्ष्मी जी के चंचला रूप को देते हैं। इन लक्ष्मी को स्थिर लक्ष्मी में कन्वर्ट करिए। पैसा आ रहा है उसे मौज मस्ती में, दारू में, पार्टी में मत उड़ाइए, लोगों को शो ऑफ करने में मत उड़ाइए, अय्याशियों में मत उड़ाइए, बहुत सारी औरतों के साथ संबंध मत बनाइए, क्योंकि ये वहीं उकसाएंगे आपको। शुक्र है ना, शुक्र जैसे ही आपके बॉडी के अंदर काम करने लगेंगे, अरे मुझसे तो अब सब कोई भी पट जाएगी, मेरे साथ तो देखो, मैं इसको इसको देखना कल मेरे साथ में मेरी कार के बगल वाली सीट पे बैठी होगी।
हम्म।
ये एक्चुअली ये सारी चीज़ें देना स्टार्ट कर देंगे। टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, लेकिन यहाँ पे अगर यहाँ पे किसी अच्छे ग्रह की दृष्टि होगी तो ये चीज़ें अपने आप रुक जाएंगी। ऐसा नहीं होगा कि वो व्यक्ति ऐसा ही करेगा, लेकिन मैक्सिमम टाइम 95% कुंडलियों के अंदर वो यही कार्य करता है, है ना।
ओके।
आपको रिलायबल नहीं रहने देता, कमिटेड नहीं रहने देता,
ओके।
आपकी जिंदगी के अंदर बदलाव बहुत देता है। तो ऐसा व्यक्ति अगर अपने ऊपर थोड़ा सा संयम साध ले कि मुझे पहले पैसा इकट्ठा करना है, जोड़ना है पैसा, उससे मुझे कोई नया कार्य करना है, उस पैसे को पार्टीज की बजाय काम में ही वापस अगर आप इन्वेस्ट कर देंगे तो डेफिनेटली ये शुक्र आपके लिए बहुत अच्छा काम करेगा।
हम्म। हम्म।
आपको लग्जरी भी मिल जाएगी, आपको सक्सेस भी मिल जाएगी, नाम भी मिल जाएगा, शोहरत भी मिल जाएगी। सप्तम हाउस का जो शुक्र होता है वो व्यक्ति को परिवार बहुत अच्छा दे देता है, वाइफ बहुत अच्छी दे देता है, ठीक।
ओके।
तो ऐसे व्यक्ति को जो भी कार्य करना है वो अपने घर की महिलाओं को सबसे पहले पूछकर या उनकी राय विमर्श करके, या अगर आप कोई कार्य कर रहे हो और आपको लगता है नहीं नहीं ये मुझको उसमें सही राय नहीं दे पाएंगे, नेचुरल बात है। अगर मैं आज ज्योतिष का काम कर रही हूँ और आप मुझसे आके कहेंगे कि मैम ये ये कार्य कैसे होगा और गाड़ी का ये पुर्जा कैसे वो होगा, तो मुझे तो नॉलेज नहीं है, मैं आपको बोलूँगी भाई मुझे नहीं पता, आप करिए, मैं नहीं इसके बारे में जानती। बट अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं ये सही राय नहीं दे पाएंगे, तो आपको एक कार्य ज़रूर करना चाहिए। जिनके सप्तम घर के अंदर शुक्र हो, उनको अपनी घर की औरतों को हमेशा शुक्र से रिलेटेड चीज़ें लाकर ज़रूर देनी चाहिए, इससे उनके धन में वृद्धि होती है। अब शुक्र से रिलेटेड चीज़ें क्या हो गई? कपड़ा हो गया, नेल पेंट हो गया, लिपस्टिक हो गई, ब्यूटी प्रोडक्ट्स हो गए, ज्वेलरी हो गई।
ओके। ओके।
मत असली ज्वेलरी ला सकते हैं तो कोई बात नहीं, आप जिसकी जैसी पॉकेट है वैसा काम करें ना।
हम्म।
आप नहीं असली ला सकते तो आप नकली ले आइए, आर्टिफिशियल ले आइए, बट कभी-कभी आप उनको ज़रूर ला कर दीजिए। उससे क्या होगा, आपकी धन वृद्धि होने लगेगी।
ओके।
जिसके प्रथम भाव के अंदर लग्न में जिसके शुक्र बैठा हो, राशि कोई भी हो, अगर उसके प्रथम भाव के अंदर अगर शुक्र बैठा है तो ऐसे व्यक्तियों को हमेशा अपने घर की औरतों को अपने कार्य में पार्टनर बना लेना चाहिए। अब आप ये कहेंगे कि भाई वो नौकरी कर रहे हैं, वो पार्टनर कैसे बनाएंगे, या वो ऐसा काम कर रहे हैं जिसमें वो उसको पार्टनर नहीं बना सकते हैं, तो ऑफिशियली पार्टनर मत बनाइए ना, लेकिन आप जो भी कमा रहे हैं उसका एक परसेंट आप वो कर दीजिए कि मैं इनको दूंगा ही दूंगा।
अच्छा। हम्म। हम्म। ओके।
जैसे आपने सौ रुपये कमाए तो मैं उसका दस रुपये मैं इनको दूंगा ही दूंगा, जो मेरे घर की लेडीज़ हैं उनको मैं दूंगा ही दूंगा। तो उससे क्या होगा, आपकी धन वृद्धि स्वतः ही होती रहेगी, आपके पैसे स्वतः ही बढ़ते रहेंगे।
ओके।
इसी प्रकार से अगर किसी के ग्यारहवें स्थान के अंदर, लाभ स्थान के अंदर शुक्र बैठे हैं कुंडली में, तो ऐसे व्यक्ति को अपने बेडरूम के अंदर हमेशा सुगंधित चीजें जरूर रखनी चाहिए।
हम्म। ओके।
हमेशा सुगंध रहनी चाहिए उसके बेडरूम के अंदर, चाहे वो बैचलर है चाहे वो मैरिड है। आप कवारे भी हैं तो भी ये काम करिए, और ये लड़का लड़की दोनों पर लागू है, केवल ऐसा नहीं है कि मैं लड़कों के लिए बता रही हूँ, ये दोनों के ऊपर लागू है।
ओके।
तो आपको अपने जीवन के अंदर शुक्र को अच्छा बनाने के लिए शुक्र के हिसाब से काम करना चाहिए। शुक्र आपका अगर आपके देने पर आ जाएगा, आपसे प्रसन्न हो जाएगा, आपको देने पर आ जाएगा, तो क्या चीज़ है जो शुक्र से नहीं मिल सकती?
हम्म।
सच्चा प्रेम शुक्र से मिलता है।
ओके।
मैं वो प्रेम की बात नहीं कर रही जिसमें हर दूसरा आदमी ये कहता है मेरी बेइंतहा मोहब्बत है, और फिर दो दिन बाद पूछो भैया तेरी बेइंतहा मोहब्बत, वो पाँच नंबर वाली नहीं आठ नंबर वाली। तो वो जो बेइंतहा मोहब्बत है मैं उसकी बात नहीं कर रही। एक्चुअली मैं आपको सच बात बोलूं, आप देखना शर्मा जी, इंसान पूरी जिंदगी में ना सब कुछ पा लेता है, एक मोहब्बत ही है जो नहीं पा पाता।
हम्म। हम्म।
मोहब्बत ही एक ऐसी चीज़ है जो ना तो किसी दुकान पे से खरीदी जा सकती है, ना तन मन धन कुछ भी लुटाकर पाई जा सकती है।
हम्म। हम्म।
मोहब्बत किस्मत से ही मिलती है, आशीर्वाद से ही मिलती है। मोहब्बत बहुत पुण्य करने के बाद ही मिलती है।
लस्ट मिल सकता है जिसे शुक्र कहते हैं, लेकिन शुक्र असल में बिगड़ा हुआ रूप शुक्र का लस्ट है।
हम्म। ओके।
शुक्र का असली रूप सच्ची मोहब्बत है, सच्चा इश्क है। अगर किसी की कुंडली के अंदर शुक्र बहुत अच्छी जगह प्लेस्ड हैं और बहुत अच्छे तरह से उसको आशीर्वाद दे रहे हैं उस व्यक्ति को, तो ऐसा व्यक्ति अपने मन से, अपने भावों से, अपने प्रेम से पूरी दुनिया को अपना बना लेता है, ईश्वर तक को पा लेता है अपने प्रेम के सहारे। सिर्फ एक उसके अंदर वो प्रेम की भावना उसको ईश्वर के बहुत करीब ले जाती है। तो देखिए, शुक्र अपने आप में ना एक बहुत पॉजिटिव ग्रह भी है। और शुक्र जिस व्यक्ति, खास करके जिस आ, मेल के अंदर काम करेगा, उसके अंदर ना आप थोड़ा सा पाएंगे कि उसके अंदर दिल, जज्बात, सोचने का तरीका एक स्त्री के जैसा है। मेल है लेकिन वो थोड़ा सा सोचेगा कैसे, एक औरत की तरह सोचेगा, उसमें ममता होगी, सॉफ्टनेस होगी।
हम्म। हम्म।
तो आप समझ जाइए कि उस व्यक्ति का जो है शुक्र बहुत अच्छा है, वो कहीं ना कहीं इसका शुक्र बहुत पॉजिटिव है, क्योंकि इसके अंदर वो शुक्र जो है वो इसको कोमल बना रहा है, ममतामयी बना रहा है।
ओके।
ये ज़रूरी नहीं कि एक औरत के अंदर ही ममता हो, एक मर्द के अंदर भी ममता होती है। एक पिता भी माँ से ज़्यादा प्रेम कर सकता है अपनी संतान को। तो वो जो मातृत्व है ना, जो एक ममता है, जो माँ वाली फीलिंग है, वो एक पुरुष के अंदर भी आती है। बहुत अच्छे लोग भी हैं इस दुनिया में जो अंदर से बहुत सॉफ्ट है, बहुत जिसे कहते हैं इमोशनल, जो बोलते हैं इमोशनल नहीं, इमोशनल नहीं, जज्बाती नहीं, अंदर से बहुत साफ, क्लियर हार्टेड।
हम्म। इमोशनल।
इमोशनल एक बहुत अलग कैटेगरी हो गई, बहुत बारीक बारीक लकीरें हैं इन चीज़ों के बीच में। इमोशनल होना एक अलग बात है, जज्बाती होना एक अलग बात है। एक मन से बहुत साफ होना, किसी के लिए किसी भी तरह का कोई भी मन के अंदर द्वेष ना रखना, सबको समांतर देखना।
पर ऐसे तो बहुत लिमिटेड बंदे हैं।
पर है शायद इसीलिए हमारा अभी सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, कृपा है ठाकुर जी की।
हाँ। हाँ, ऐसे तो बहुत लिमिटेड बंदे हैं, क्योंकि दिल से एग्जैक्ट मतलब दिल से बिल्कुल साफ तो इस टाइम के दौर में तो मैंने हार्डली एक या दो ही देखे हैं। जो
शुक्र तत्व जहाँ जहाँ इंसान को प्रभावित करता है, जैसे कि खासकर आप देखिएगा वृष लग्न के लोग जो शुक्र की राशि है, और तुला लग्न के लोग या तुला राशि के लोग या वृष राशि के लोग जो होते हैं, आप इनको देखिएगा इनका गुस्सा कैसा होता है।
हम्म। हम्म।
बहुत तेज गुस्सा आएगा और तुरंत डाउन हो जाएगा, और फिर इनके मन में कोई बात नहीं रह जाएगी, फिर इनको किसी से कोई गिला शिकवा नहीं है, जो था मुंह पे बोल दिया, मारना था तो मार लिया, गुस्सा करना था गुस्सा कर लिया, उसके बाद आप घंटा दो घंटा एक दिन या दो दिन बाद जाओगे, भाई सॉरी यार हो गया, ख़त्म, चल ठीक है कोई बात नहीं, मेरी भी गलती हो गई, चल ठीक है सॉरी अब।
हम्म। भूल जाते हैं। हाँ, रात गई बात गई।
और वो कभी दोहराएंगे भी नहीं उस बात को।
हम्म।
ये वाली जो फीलिंग है, ये वाला जो तत्व है, ये कौन देता है? ये शुक्र ही देता है।
ओके।
एकदम से किसी भी चीज़ को ख़त्म कर देना, रिश्तों के टूटने का दर्द, रिश्तों से अलग हो जाने की पीड़ा, रिश्तों को अंदर तक गहराई तक जाकर अपने साथ समाहित कर लेना। आप बहुत सारे लोगों को देखेंगे वो ना रिश्तों को जोड़कर चलते हैं।
हम्म।
और इसके अंदर एक मैं आपको बहुत अच्छा एग्जाम्पल देने जा रही हूँ फिल्म इंडस्ट्री का, गोविंदा।
हम्म।
गोविंदा एक अपने आप में he is only the one जिसको मैंने देखा है कि चाहे वो उनकी रिश्तेदारी में हो, चाहे वो बाहरी हो, वो लोगों के साथ ना बहुत जुड़ना पसंद करते हैं,
हम्म। मैंने भी कुछ वीडियोस देखी हैं। हम्म।
वो रिश्तों को पकड़ते हैं।
हम्म।
अब ऐसे तो इंसान है, कभी गुस्सा भी आता है, कभी कोई चीज़ ख़राब भी होती है, ये तो फिर बहुत सारी चीज़ें इफ़ेक्ट करती हैं, ये तो कोई दुनिया में ऐसा बना ही नहीं होगा, आप भी होंगे जो आपका भी कभी ना कभी किसी न किसी के साथ हुआ होगा, फिर वापस से आपने एक किसी के साथ रिश्ता ख़राब होना, लड़ाई झगड़ा होना, वो तो ठीक है, वो तो शुक्र राहु का कॉम्बिनेशन भी कराता है, मंगल राहु का कॉम्बिनेशन भी करा देता है, मंगल शनि भी करा देता है, रिश्तों में डिस्प्यूट होना तो शनि भी करा देते हैं अपने आप में।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन आपने लड़ाई कर ली, आपका रिश्ता किसी बात पे खराब हो गया, उसके बाद उस चीज़ का आपके अंदर दर्द है, यार ये रिश्ता टूट कैसे गया, ये रिश्ता खराब कैसे हो गया। आपने एक गांठ नहीं बांधी, आपने एक ईगो नहीं पाली, आपने उस रिश्ते को वापस से सुधारने की कोशिश करी, आपने अपनी तरफ से एफर्ट्स लगाए बार बार, चलो माफ़ किया, let go, जाने दो।
हम्म।
एक ये जो होता है ना फॉरगिव कर देना, ये हर किसी के अंदर नहीं होता और ये बहुत बड़ी चीज़ है।
हम्म।
ये इंसान को स्पिरिचुअल पाथ पर बहुत ऊपर लेकर जाती है जिसके अंदर ये फॉरगिव कर देने की प्रवृत्ति है। तूने जो किया किया, कोई बात नहीं, जा तुझे मैंने माफ़ किया। तूने बुरा किया ना, कोई बात नहीं, मैं अपने आप को नहीं बदल सकता, तेरे जैसा नहीं हो सकता, जा मैंने तुझे माफ़ किया, जाओ। तो ये जो चीज़ है ना, ये आपको एक अच्छा शुक्र देता है। ये आपकी पर्सनैलिटी के अंदर ये क्वालिटी आपको शुक्र देता है।
ऐसी कौन सी आदत है जो आदमी या इंसान की लाइफ में पैसों पे इम्पैक्ट देती है कि ये चीज़ कर दी तो अब ये पैसे यहाँ से ख़त्म हो जाएंगे, ये चीज़ कर दी थी।
बच्चा बहुत सारे कॉम्बिनेशंस हैं इसके अंदर Astrology के हिसाब से, लेकिन सबसे अलग-अलग Planet वर्क करते हैं, because पैसे का जो घर है वो दूसरा घर माना गया है, धन का जो घर होता है।
ओके, इसमें भी अलग अलग Planet वर्क करते हैं। हम्म। हम्म।
फिर इसके अंदर एक चौथा घर होता है जो आपके दैनिक सुखों का घर है, ठीक है।
ओके।
फिर आप किस तरह का काम करते हो,
कोई एग्जांपल देके बताओ, कोई एक दो काम कि क्या क्या चीज़ करने से होता है।
अब जैसे हम बात शुक्र की कर रहे हैं तो मैं आपको शुक्र का ही बता देती हूँ।
हम्म।
जैसे किसी का अगर संबंध टेंथ हाउस के साथ शुक्र के हिसाब से बन रहा है, तो ऐसा व्यक्ति अगर शुक्र से रिलेटेड कोई भी काम करेगा, लग्जरी का, लेडीज गारमेंट्स का,
हम्म। हम्म। हम्म।
लेडीज ज्वेलरी का, ब्यूटी प्रोडक्ट्स का, तो ऐसे व्यक्ति को धन अर्जित होगा ही होगा।
हम्म। ओके। ओके।
ठीक इसी प्रकार से जो हमारा दूसरा घर होता है वो धन का होता है, और जो हमारा बारहवां घर होता है वो धन के जाने का, व्यय का होता है। ठीक है, दूसरे घर में सबसे बड़ी चीज ये होती है कि दूसरा घर आपकी वाणी का भी है। अब बहुत सारे कॉम्बिनेशंस के अंदर ये देखा गया है कि अगर उस व्यक्ति की वाणी अच्छी नहीं है तो चाहे वो करोड़पति के घर में पैदा हो गया, लेकिन वो हमेशा कर्जों में रहेगा।
हम्म। अच्छा।
क्यों? क्योंकि आप अपनी वाणी से किसी को तकलीफ दे रहे हो, बुरा बोल रहे हो, हार्श बोल रहे हो, किसी को बार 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 हर्ट कर रहे हो।
और ये अपने आप में ही बोल रहे हो तो मतलब कोई इंसान खुद में ही बोल रहा हो तब भी इम्पैक्ट पड़ता है?
बिल्कुल पड़ता है। बुरा बोलना ही नहीं है ना।
हम्म।
अगर वहां पे आपके कोई अच्छा ग्रह बैठा है, जैसे कि अब मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ, अगर दूसरे घर के अंदर शुक्र बैठे हैं, राशि कोई भी हो सकती है, शुक्र अगर वहां पे बैठे हैं तो ऐसा व्यक्ति अगर छोटी चीज़ों के बारे में बात करेगा, मतलब वो ये कहेगा चलो एक पॉट ले लेते हैं, कितने का है?
हम्म। हम्म।
दस रुपये का। नहीं नहीं भैया दस का नहीं, मैं तो इसको दो का ही लूँगा।
हम्म।
भाई दस का आप सात कर लीजिए, दस का आप पाँच कर लीजिए, आपने तो बिल्कुल बेचारे की मेहनत को दो पे ले गए आप तो।
हम्म।
क्यों? क्योंकि आप एक ठेले से ले रहे हो कोई सामान, तो आपने बिल्कुल ही मतलब उसको जो दो रुपए कमा सकता था वो भी आपने एकदम ये सोच लिया नहीं तू तो दो में दे।
हाँ।
अब वो भी ये सोचता है ठीक है अब कोई बात नहीं, डेढ़ का खरीदा था दो में जा रहा है, जाने दो, कोई बात नहीं, पचास पैसे ही कमा लूँगा।
हम्म।
लेकिन आपने क्या किया, आप मॉल में जाके तो चार गुना पैसे दे आए, और आपने उस गरीब व्यक्ति को, आपने उसकी जो जो भी कमाई थी उसका वन परसेंट भी आपने उसको लाभ नहीं मिलने दिया।
हम्म। हम्म।
तो <clears throat> ऐसी स्थिति परिस्थिति में भी ना कई कई बार आपकी इनकम पर उसका इम्पैक्ट पड़ता है।
ओके।
अब दूसरे घर के अंदर अगर कोई ऐसा ग्रह बैठा है जैसे कि चंद्रमा, क्योंकि चंद्रमा चलते बहुत हैं, हर ढाई ढाई दिन बाद घर चेंज कर लेते हैं, तो अगर दूसरे घर के अंदर चंद्रमा बैठे हैं तो ऐसा व्यक्ति तभी धन अर्जित कर सकता है या तभी कमा सकता है जब वो ट्रैवलिंग बहुत करे।
हम्म। हम्म। अच्छा।
वो घूमे बहुत। अब ये ज़रूरी नहीं है कि घूमने के लिए आपको आउट ऑफ सिटी ही जाना है।
हम्म।
यात्राएं दो तरह की होती है, एक लंबी यात्रा, एक छोटी यात्रा।
हम्म।
तो आप छोटी यात्राएं भी कर सकते हैं, मतलब आप घर पे बैठकर काम मत करिए, आप चाहे थोड़े से डिस्टेंस पे ही रखिए, लेकिन अपना ऑफिस बना के रखिए, ताकि आप उठें, जाएं और वहाँ से वापस आए। आपका इतना मोमेंट ही ना आपके काम के मोमेंट को बढ़ा देगा। ये आठवें घर का चंद्रमा भी सेम चीज़ देता है, मोमेंट। अगर आपने मोमेंट करना स्टार्ट किया तो आपकी चीज़ों में गतिशीलता अपने आप आ जाएगी, गति मिल जाएगी आपके काम को, आपके पैसे को, आपके उद्योग को, आपकी जॉब को। इसी प्रकार से अगर किसी किसी की कुंडली के अंदर बहुत अच्छे योग होते हैं
हम्म।
तो आपको उन योगों को डिकोड करना पड़ता है। जैसे गज केसरी योग है किसी की कुंडली में, तो ऐसा कहते हैं कि ऐसा व्यक्ति जो होता है वो राजा तुल्य होता है, उसके अंदर हाथी जितनी ताकत होती है, ऐसा व्यक्ति कुछ भी कर सकता है। और आज की दुनिया में ताकत क्या है?
पैसा।
पावर, पैसा, ठीक है।
पैसा।
तो ऐसे व्यक्ति को उसको डिकोड करना चाहिए। डिकोड कैसे करेंगे? गज केसरी योग बना है आपकी कुंडली में, यानी कि चंद्रमा और गुरु एक साथ में कहीं ना कहीं संबंध बना रहे हैं, ठीक।
ओके।
तो अब आपको क्या चीजें करनी चाहिए? आपको चंचल बिल्कुल नहीं होना है, आपको जल्दबाजी किसी काम में नहीं दिखानी है, आपको अपनी कोई भी चीजें किसी के सामने नहीं करनी है। खाना भी खा रहे हैं ना तो कोशिश करिए कि अकेले बैठकर खाएं। डिकोडिंग होती है हर चीज की।
हम्म।
योग तो आ गया कुंडली के अंदर, चाबी कहाँ है उस ताले की, खोलोगे कैसे? बहुत लोग कहते हैं महालक्ष्मी योग है आपकी कुंडली में, महालक्ष्मी योग खोलोगे कैसे भैया? कैसे खोलेंगे आप उसको? खोलने की आपके पास चाबी है, आपको पता है कैसे खुलेगा। तब आपको ना अपनी कुंडली को अच्छे तरीके से किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजर को दिखा के और उसके मुताबिक आपको चीज़ें करनी चाहिए।
ओके।
और सबसे बड़ी चीज़, नॉर्मल कोई भी जो कर सकता है, भाई कब किसी को राशि नहीं पता, किसी को कुंडली नहीं पता, अब हम क्या करें और हम बहुत दिक्कत में हैं, पैसों को लेके परेशान रहते हैं, तो कुछ बहुत छोटे-छोटे सरल उपाय होते हैं जो स्वतः ही आपको लक्ष्मी प्राप्ति के योग बना देते हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे कि शनिवार के दिन मीठा जल, जल के अंदर थोड़ी सी शक्कर या भूरा डाल के पीपल के पेड़ में ज़रूर चढ़ाना चाहिए, लक्ष्मी की प्राप्ति होती है।
और ये कोई भी कर सकता है।
ये कोई भी कर सकता है और करना लेकिन दिन में ही है, शाम को नहीं करेंगे, संध्या के बाद।
ओके।
ठीक है। शुक्रवार के दिन आपको छोटी जो बच्चियां होती हैं उन्हें मीठा ज़रूर खिलाना चाहिए। अपने घर की स्त्री जो आपसे उम्र में बड़ी हैं उनके चरण स्पर्श जरूर करने चाहिए। अगर आपको पता है कि मेरा शुक्र ही मुझे देने वाला ग्रह है, आपको मालूम है आजकल बहुत सारे लोग गूगल वगैरह या लोगों से बात करके पता कर लेते हैं।
हम्म।
अगर आपका शुक्र ही आपको देने वाला ग्रह है तो आपको हमेशा नहाते वक्त पानी के अंदर कोई ना कोई सुगंधित चीज़ डाल देनी चाहिए, जैसे कि इत्र, गुलाब जल, गुलाब की पत्तियां, जिससे आप नहाएंगे तो वो सुगंधित चीज़ जो है वो आपके रोम छिद्रों में के अंदर भी कहीं ना कहीं प्रवेश कर जाएगी। आपको परफ्यूम ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करना चाहिए, लेकिन गिफ्ट नहीं करना चाहिए।
अच्छा।
जिनका शुक्र अच्छा ना हो ऐसे व्यक्तियों को कभी भी अपने कपड़े किसी को यूं ही उठाकर गिफ्ट नहीं कर देने चाहिए। जिनका शुक्र अच्छा नहीं है ऐसे लोगों को अपने कपड़े कभी भी उल्टे करके नहीं छोड़ने चाहिए। बहुत अच्छे से संभाल के कपड़े रखने चाहिए। कपड़ों का बहुत प्रभाव पड़ता है आपके शुक्र के ऊपर।
ओके।
ऐसे व्यक्ति जिनका शुक्र अच्छा नहीं है उन्हें ये जो थंब होता है ना हमारा, इसके नीचे ये शुक्र पर्वत होता है।
हम्म। हम्म।
इस शुक्र पर्वत पे बनी हुई बहुत सारी लाइंस, बहुत सारी निशानियां हमें ये बताती हैं कि हमें अपने शुक्र को सही करने के लिए क्या-क्या चीज़ें करनी चाहिए। लेकिन अगर आपका शुक्र ठीक नहीं है तो आपको इस तरह से अंगूठा इधर आपका ये ऊपर गया, ये नीचे गया, और इस वाले अंगूठे से आपको अपने शुक्र पर्वत को दबाते रहना चाहिए।
ओके। अच्छा, ऐसे।
हाँ, और अगर आप अकेले बैठे हैं तो अलगती पालकती मार के बैठ जाइए और अपने अंगूठे को ऐसे दबाते हुए बोलिए श्रीम।
हम्म।
देखिए मैं सीधी हो गई हूँ मंत्र बोलते समय, क्यों? रीढ़ की हड्डी आपकी सीधी होनी चाहिए जब आप मंत्र जाप करें।
ओके, तभी आलती पालती मार के बैठते हैं।
ये एक ऐसे बिल्कुल सीधा होके बैठना चाहिए, वरना आपके मंत्र काम नहीं करेंगे। आ, श्रीम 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 नहीं करेंगे भाई, नियम है, उनको अपनाइए तभी चीज़ें कार्य करती हैं।
ओके। ओके, ठीक है।
तो बिल्कुल एकदम ऐसे होना चाहिए और इसको दबाते जाइए, प्रेस करते जाइए और बोलते जाइए श्रीम श्रीम श्रीम।
हम्म। तो ये भी कुछ
ग्यारह, इक्कीस या इकतीस, इक्यावन, जितना भी आप करना चाहें,
ओके। ओके,
ठीक है। इसी प्रकार से
तो ये दिन में कितनी बार करना चाहिए वैसे?
सुबह शाम करें तो बहुत अच्छा है, दो बार तो करें।
ओके।
बाकी अगर आप शुद्ध हैं, आप कोई अपवित्र चीज़ें ग्रहण नहीं करते हैं, आप खाने पीने का संयम रखते हैं, आपकी जीवा पर आपका कंट्रोल है, तो फिर तो आप बहुत सिद्ध पुरुष हैं अगर ऐसा है तो, क्योंकि आज की दुनिया में यही सबसे मुश्किल काम है।
हम्म। हम्म।
स्वाद पे
जीभ पे लगाम नहीं है किसी की।
सच में नहीं है, बोलने पे भी नहीं है और खाने में भी नहीं है।
<laughs>
तो अगर इस पे आप कंट्रोल रख रहे हैं और आप सात्विक चीज़ें ही खा रहे हैं तो फिर आप 3 बार भी कर सकते हैं, इसका रिजल्ट बहुत अच्छा आता है।
ओके। मैम जैसे आप शुक्र के बारे में बता रहे हो, शुक्र को किस तरीके से एक इंसान पहचान सकता है अपनी लाइफ में कि ये ये शुक्र का इम्पैक्ट है? आप एक बार शुक्र के बारे में प्रॉपर तरीके से बताओगे कि क्या-क्या डिज़ायर, जैसे आपने बताया, क्या-क्या चीज़ें वो हम शुक्र के बारे में।
शुक्र सबसे पहले, शुक्र अगर आपकी कुंडली में अच्छा नहीं है तो शुक्र आपको भटकाता बहुत है, मन को बहुत जगह भटकाएगा, ख्वाब बहुत बड़े-बड़े दे देगा,
हम्म। ठीक है। हम्म।
मुझे छोटी चीज़ पसंद ही नहीं आएगी, हाथ जाएगा तो ब्रांड पे ही जाएगा, और उसके बाद क्या लगेगा, मतलब कंपैरिजन होना स्टार्ट हो जाएगा लोगों के साथ आपका, यार वो तो ये ब्रांड की, मेरे को तो ब्रांड्स भी नहीं पता कौन कौन से हैं, तो आप खुद सोच लेना कि वो तो इस ब्रांड की शर्ट पहनता है और मैं तो ये लोकल पहन रहा हूँ, ठीक है।
हम्म। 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 हाँ, ठीक है। हम्म।
इसी प्रकार से शुक्र अगर आपकी कुंडली में अच्छा नहीं होगा तो वो आपकी त्वचा पर रूखापन देने लगेगा, ड्राइनेस, ग्लो छीन लेता है शुक्र।
ओके।
स्किन के ऊपर पैचेस आ जाना, कालापन आ जाना, धब्बे आना, स्किन में कोई ना कोई प्रॉब्लम होना, ये कहीं ना कहीं शुक्र का ही प्रभाव है। गुरु को इसके अंदर मेन वो माना जाता है त्वचा के लिए, लेकिन अगर आपकी स्किन खराब हो रही है, स्किन बर्बाद हो रही है, तो कहीं ना कहीं शुक्र है।
हम्म। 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 ओके।
स्किन दिक-, पर दिक्कत गुरु दे सकते हैं, लेकिन स्किन अच्छी भली है और अचानक से वो डल होनी स्टार्ट हो गई, डलनेस आ गई आपकी स्किन पे, तो वो आपका शुक्र है।
हम्म। ओके।
आपको चीज़ें रिएक्ट करती है, जैसे बहुत जने ना वो ये कहते हैं नहीं हम क्रीम नहीं लगा सकते, हमारी स्किन पे हमें इफेक्ट हो जाता है, रैशेज हो जाते हैं, ये शुक्र है।
हम्म।
ठीक है। आपको किसी भी व्यक्ति से अपनी करी हुई चीज़ का किसी भी तरह का प्रोत्साहन ना मिलना, कोई आपकी चीज़ों को अप्रिशिएट ना करे, कोई आपकी चीज़ों से प्यार ना करे, कोई बार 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 सिर्फ आपकी बुराइयां ही आपको गिनाता चला जाए, ये आपका कहीं ना कहीं शुक्र खराब है।
ओके।
सच्चा प्यार ना मिलना, प्यार में बार बार धोखा मिलना, ये शुक्र ही है।
सच्चे प्यार की तलाश करते चले जाना और हर बार निराश होते चले जाना, ये शुक्र है। जिसके पास सब कुछ है, घर है, पैसा है, दौलत है, नाम है, शोहरत है, सब कुछ है, लेकिन फिर भी ऐसा व्यक्ति उसके पास कुछ नहीं है। अंदर से उदास होना, उदासी होना, अकेलापन होना, सब कुछ है। घर के अंदर पचास लोग रहते हैं, लेकिन मेरे अंदर एक अकेलापन है, मैं वीरान हूँ, मुझे कोई समझने वाला नहीं है, कोई मेरी बातों को नहीं समझ रहा, कोई मेरी भावनाओं को नहीं समझ रहा, कोई मेरी फीलिंग्स नहीं समझता।
हम्म। हम्म। हम्म।
शुक्र खराब।
ओके।
आपके अंदर आकर्षण नहीं है, लोग आपकी बातों से प्रभावित नहीं होते, शुक्र खराब। आपको किसी चीज का स्वाद नहीं आता। हमने खाना खाया, ठीक है, नॉर्मल है, खा लिया, अच्छा था, वहां का खाया, अच्छा था।
हम्म। हम्म।
एक होता है कि इंसान डिफ्रेंशिएट कर पाए
हम्म।
कि यहां लिया अच्छा था, वहां लिया वो और बेहतर था, भाई वहां की जो चटनी थी वो ज्यादा अच्छी थी।
हम्म।
आपको चीजों को समझने की ताकत, आपके सेंसेस ज्यादा काम करते हैं, तो आपका शुक्र अच्छा है। कई लोगों को आप देखेंगे ना, वो आपको बहुत सारे कलर्स के अंदर भी डिफ्रेंशिएट बता देंगे, ये ये वो वाला येलो है, ये ये लेमन येलो है, ये ये ऐसा येलो है।
हम्म,
ऐसे व्यक्ति का शुक्र बहुत अच्छा होता है, जो चीज़ों को और गहराई से जाकर उसके बारे में आपको विस्तृत जानकारियां दे पाए, उसका शुक्र बहुत अच्छा है।
अच्छा। ओके।
ऐसा व्यक्ति जो आपके सामने बहुत सॉफ्ट बिहेव कर पाए, मतलब आप कुछ भी बोलिए, कैसा भी बोलिए, लेकिन वो आपके साथ में बहुत सॉफ्ट ही बिहेव करेंगे, ऐसे लोगों का शुक्र बहुत अच्छा होता है। जो अपने आप पर बहुत ध्यान दे, सेल्फ लव। देखिए बहुत सारी चीजें होती हैं, अब लोग इसके अंदर थोड़ा सा कंफ्यूज्ड हो जाते हैं।
हम्म।
एक होता है सेल्फ लव, अपने आप से प्यार, एक होता है सिर्फ अपने आप से ही प्यार।
हम्म। हम्म।
दोनों चीजों में अंतर है।
हाँ।
खुद अच्छा लगना, अच्छी तरह रहना, बन संवर के रहना, ये सेल्फ लव है कि हमको अच्छा लगता है, हम अपनी चीज़ों को सुंदरता के साथ रख सकते हैं, घर को, खुद को, हर चीज़ को।
हम्म। हम्म।
मतलब हमें बिखरी हुई चीज़ें पसंद नहीं है, फिर चाहे वो खुद के अंदर हो, चाहे वो घर के अंदर हो, चाहे वो ऑफिस के अंदर हो, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसे इंसान का शुक्र बहुत अच्छा होता है
ओके।
जिसके अंदर कला बहुत होती है, जिसको कला बहुत अच्छी लगती है, मुझे गाना अच्छा नहीं आता, लेकिन मुझे सॉन्ग्स सुनना बहुत पसंद है।
हम्म।
लेकिन कैसे सॉन्ग्स सुनना पसंद है? जिनमें सच में कला है, वैरायटी है, कला है जिसमें, वो चीज़ें मुझे बहुत पसंद है।
ओके।
तो मेरा शुक्र बहुत अच्छा होगा। मुझे पेंटिंग्स बहुत पसंद है। अब एक प्रिंटेड मिल गया मुझे, एक हैंड पेंटिंग है, लेकिन मेरी नज़र किस पे टिकी है? हैंड पेंटिंग पे।
हम्म।
कहते हैं ना आप कदरदान बहुत अच्छे हैं कि आपने हीरे को परख लिया।
हम्म। हम्म।
तो हीरे को कौन परख सकता है? हीरा क्या है? हीरा शुक्र है।
हम्म।
और शुक्र को परखने वाला कौन है? जिसका शुक्र और प्रबल है। तो जौहरी क्या है? जो हीरे का व्यापारी है वो क्या है? उसका शुक्र बहुत अच्छा होगा, तभी तो वो शुक्र के साथ काम कर पा रहा है, राइट?
बहुत अच्छा है।
तो किसी भी चीज को उस नजर से परख लेना,
हम्म।
आपका शुक्र बहुत अच्छा है।
अब जैसे आपने इतने सारे चीज़ गिनवाई जिसका शुक्र खराब है, उसको ठीक किया कैसे, उसको ठीक कैसे किया जाए?
शुक्र अगर किसी का खराब है तो इसके बहुत सारे उपाय हैं। पहले तो ये देखना पड़ेगा कि शुक्र कौन से घर का है और किस तरीके से खराबी दे रहा है, किस चीज़ में खराबी दे रहा है।
ओके।
केवल शुक्र आपके स्किन को दिक्कत दे रहा है, शुक्र केवल आपकी सेक्सुअल लाइफ को इफेक्ट कर रहा है, शुक्र आपके लव एंड रोमांस को इफेक्ट कर रहा है। भाई आपको प्यार नहीं मिल रहा, लेकिन आपका फिजिकल रिलेशन तो आपके हस्बैंड के साथ चल रहा है,
हम्म। हम्म।
तो आप इसमें क्या कहेंगे? शुक्र अच्छा है या बुरा है?
क्या है?
वही तो देखने वाली चीज है, वही तो पारखी नजर है। यही तो आपको कैलकुलेट करना है ना। आप शुक्र दो चीजें दे रहा है आपको यहाँ पे, लग्जरी दे रहा है लेकिन प्यार नहीं दे रहा।
हम्म। हम्म।
आपके पास पैसा है, नाम है, शोहरत है, सब कुछ है, लेकिन आपके पास सच्चा प्यार नहीं है, आप अकेले हो।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे शुक्र की रेमेडी अलग है।
ओके।
मल्टीपल चीजें जब कोई ग्रह आपको देता है तो फिर उसकी रेमेडी उसी तरह की होती है। तो अगर किसी इंसान को प्यार नहीं मिल पाता है तो ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन के अंदर देवी माँ की उपासना जरूर करनी चाहिए।
ओके।
अपने शुक्र को अच्छा करने के लिए देवी माँ की उपासना जरूर करनी चाहिए, खास करके माँ दुर्गा या माँ दुर्गा के किसी भी रूप की। ठीक है। अगर आपकी सेक्सुअल लाइफ अच्छी नहीं है तो आपको शुक्रवार के दिन देवी माँ के मंदिर में जाकर सौंदर्य प्रसाधन यानी कि कोई भी ब्यूटी प्रोडक्ट्स,
हम्म। ओके।
ठीक है, जैसे लिपस्टिक हो गई, नेल पेंट हो गई, मेहंदी हो गई, बिंदी हो गई, ये आपको देवी माँ के मंदिर में जाकर चढ़ा देनी चाहिए।
ओके।
ठीक है, या आपको किसी भी लड़की को गिफ्ट करनी चाहिए ये चीजें।
अच्छा।
अगर आपके जीवन के अंदर लग्जरी नहीं है,
हम्म।
आपको लग्जरी नहीं मिल पा रही है, तो आपको शिवजी के मंदिर में नियमित रूप से 43 डेज तक, अब लेडीज जब पीरियड से हो जाएंगी तो वो 7-8 दिन हटा दीजिएगा और उसके बाद फिर उसको कंटिन्यू करिएगा, वो अपने आप ही नेचुरली काउंट नहीं होते।
ओके। ठीक है।
लेकिन इस बीच में आप ओम नमः शिवाय का जाप करते रहिए मानसिक रूप से। मानसिक पूजन कर सकते हैं, हम टच नहीं कर सकते, तो मानसिक पूजन अपना रखिए 7 दिन का, उसके बाद वापस से आप इसको कंटिन्यू करिएगा।
हम्म। ओके।
तो आपको नियमित रूप से 43 डेज शिवजी के मंदिर में जाकर पानी में केसर डालकर उन्हें अर्पित करके आना है।
ओके।
अगर आपको पैसों, हाँ, लड़का लड़की दोनों कर सकते हैं।
ये लड़का भी कर सकता है?
लड़कियां कर रही हैं तो मैंने कॉज बता दी, क्योंकि वो कहेंगे 43 डेज हम कैसे करेंगे।
हम्म।
अगर आपको पैसे की दिक्कत आ रही है शुक्र की वजह से, तो आपको शुक्रवार के दिन या तो इत्र से स्नान करना चाहिए, मतलब इत्र डाल के पानी में स्नान करना चाहिए, या आपको दही डालकर स्नान करना चाहिए।
हम्म।
और आपको संध्या के बाद, शाम के बाद लाल वस्त्र पहनकर स्फटिक की माला से महालक्ष्मी के किसी भी मंत्र का जाप कर लेना चाहिए। वो मंत्र जो आप सात्विकता के साथ और शुद्धिकरण के साथ बोल पाए,
ओके।
ठीक है। बहुत सारे मंत्र आपको गूगल पे मिल जाते हैं जो आप आराम से उच्चारित कर सकते हैं, जिसमें आप त्रुटि नहीं करें। आप वो कोई भी मंत्र निकालिए और आप नियमित 7 शुक्रवार ये कार्य चालू कर दीजिए, dhan prapti के योग बन जाएंगे। शुक्र अगर आपको धन अभाव दे रहा है तो आपको श्रीयंत्र जरूर स्थापित करना चाहिए अपने घर पर या अपने कार्यस्थल पर।
ओके।
शुक्र अगर आपको पैसा तो दे रहा है लेकिन पैसे से ज्यादा आपके खर्चे बढ़ते जा रहे हैं, तो गुरुवार के दिन आप श्री हरि विष्णु जी के मंदिर में जाकर हल्दी जरूर अर्पित करना चालू कर दीजिए, पिसी हुई हल्दी।
हम्म।
7 गुरुवार ये कार्य करना स्टार्ट कर दीजिए। माता लक्ष्मी जी को कौन कंट्रोल कर सकता है? सिर्फ नारायण विष्णु जी। तो उन्हें प्रसन्न करिए तो श्री जी हमेशा आपके पास रहेंगे। ठाकुर जी के मंदिर में जाकर 5 मोर पंख चढ़ा दीजिए, पीला धागा बांध के गुरुवार के दिन, खर्चे आपके रुकने चालू हो जाएंगे।
ओके।
एक पीपल का पत्ता ले लीजिए, उसको धो लीजिए गंगा जल से शनिवार के दिन, उसके ऊपर स्वास्तिक बना लीजिए हल्दी से, उसे 4 फोल्ड करके पीले धागे से बांध लीजिए। विष्णु जी के कोई भी मंत्र का जाप कर लीजिए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, इसी मंत्र का जाप कर लीजिए 108 बार। धूप बत्ती दिखा दीजिए पत्ते को और उसके बाद उसे अपने पर्स में या अपनी अलमारी में रख दीजिए। धन बेवजह खर्च होना बंद हो जाएगा।
बिना मतलब का खर्चा जो है ना वो आपका रुकना चालू हो जाएगा। गुरुवार के दिन ये एक बार करने से ही हो जाएगा।
और ये एक बार करने से ही हो जाएगा?
इसको आप रिपीट करते रहिए तीन तीन छः छः महीने के अंदर, जब आपको सही समय मिल जाए तो आप करते रहिए।
ओके।
पीले चावल के दाने, चावल को पीले रंग से हल्दी से हमने रंग लिया, पीले चावल के दाने सफ़ेद रंग के कपड़े के अंदर बांध के गुरुवार के दिन विष्णु जी और महालक्ष्मी दोनों के मंत्रों का पाठ करके अगरबत्ती धूप बत्ती दिखा के उसको आप अपनी तिजोरी में स्थापित कर लीजिए।
हम्म।
इससे ना कभी धन की कमी होगी, ना ही कभी आपका बेवजह धन खर्च होगा।
और ये कोई भी कर सकता है।
ये कोई भी कर सकता है, ये कोई भी कर सकता है। ये होम्योपैथिक दवाइयां हैं जो किसी को नुकसान नहीं करेंगी। भाव अच्छा होगा, पुण्य अच्छे होंगे तो डेफिनेटली आपको इसका रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा। अब इसी के अंदर मैं आपको बहुत छोटी सी चीज़ बता देती हूँ। जिन लोगों को अपनी लाइफ के अंदर आकर्षण को बढ़ाना, आकर्षण का भी ग्रह शुक्र है, अट्रैक्शन, आपको अट्रैक्शन बढ़ाना है तो आपको अपनी नाभि पर इत्र शुक्रवार की रात्रि को ज़रूर लगाना चाहिए।
हम्म। अट्रैक्शन। हम्म। हम्म। मतलब रात्रि को बोलते हैं कि इत्र या कोई भी परफ्यूम नहीं लगाते।
सोते समय लगाइए ना, और नाभि पे लगा रहे हैं, नाभि पे कभी नुकसान नहीं करेगा।
ओके। हम्म। ओके।
इत्र लगा के घर से बाहर नहीं जाया जाता, चौराया नहीं लांघा जाता, अधूरी चीज़ नहीं है, पूरी चीज़ लीजिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप लगा के सो सकते हैं, लेकिन आप इत्र लगा के घूमिए मत, पेड़ों के नीचे मत जाइए, वरना तो फिर इत्र देखिए आकर्षण है ना, आकर्षित करेगी, लेकिन कौन सी चीज़ों को, भूत प्रेत डाकनी शाकनी चुड़ैल, ये फिर आकर्षित होके आ जाएंगे।
ओके। ओके। हम्म।
तो आप लगाकर सो जाइए, घर के अंदर तो इंसान प्रोटेक्ट रहता ही है, कोई दिक्कत नहीं आएगी।
हम्म। ओके।
और अगर आपको अपने आकर्षण को बढ़ाना है तो आप अपने, जैसे मैंने अभी आपको थंब से ऐसे ऐसे प्रेस करना बताया था, इसी प्रकार आप थंब से अपने शुक्र के पर्वत पर इत्र लगाकर थोड़ी देर उसको,
हम्म। रब करें। ओके।
इससे भी व्यक्ति का आकर्षण बढ़ता है, ऊर्जा प्रवाह भी बहुत होता है। फिर शुक्र के अनगिनत उपाय हैं, अनगिनत उपाय जिससे आप लग्जरी, प्यार, शोहरत, बहुत सारी चीज़ें आप प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन वो फिर मुझे ऐसा लगता है कि आपको अपनी ही कुंडली के आधार पर वो चीज़ें जाननी चाहिए।
हम्म। मैम इतनी सारी चीज़ चल रही थी तो मेरे को एक बार ये बता दो, मैं ना कल जैसे मैंने आपको बताई थी, मैं सर्च कर रहा था उस टाइम मुझे दिखा कि पैसों के भी मंत्र होते हैं।
हम्म।
पैसा रुका हुआ रुका हुआ पैसा होता है या फिर कुछ अलग से पैसा आता है, या किस तरीके से वो पैसा आता है जो आप जो मंत्र, मतलब मैंने दो तीन मंत्र देखे पहले।
अट्रैक्ट करने के लिए। कनक धारा स्तोत्र है, आपने सुना उसके बारे में?
नहीं।
कनक धारा स्तोत्र,
नहीं।
कनक धारा स्तोत्र महालक्ष्मी जी का ही स्तोत्र है और ऐसा कहते हैं कि उस स्तोत्र को पढ़कर स्वर्ण वर्षा करवाई थी, है ना।
ओके। ओके।
तो महालक्ष्मी जी के जितने भी मंत्र हैं वो dhan prapti के लिए हैं, धन वृद्धि के लिए हैं, रुके हुए पैसे को प्राप्त करने के लिए हैं, जिसके अंदर श्री सुक्तम है, आप वो कर सकते हैं। कनक धारा स्तोत्र मैंने आपको बताया, आप इसका पाठ कर सकते हैं। ये ऐसी चीज़ें हैं जिनको करने से आपके जीवन के अंदर महालक्ष्मी की कृपा होती ही होती है। लेकिन बैठे-बैठे तो आपके पास धन वर्षा होने से रही, आप उतने तो आप ऋषि और इतने बलवान तो आप नहीं हैं, तो इसके लिए हमें कर्म भी बराबर करना पड़ेगा।
हम्म।
अब ये नहीं हो सकता कि मैंने 100 करोड़ सोचा लेकिन मैंने काम कुछ नहीं किया तो मैम आपने तो बेकार बताया। भाई 100 करोड़ कमाने के लिए 100 करोड़ जैसे आइडियाज़ भी लाइए, कर्म भी करिए, तो डेफिनेटली आप जब मंत्र करेंगे तो वो आपको हेल्प करेंगे। मैं बार-बार एक चीज़ बोलती हूँ,
ये मंत्र से आपके दिमाग में मतलब थॉट नहीं आएंगे या कुछ ऐसा?
शांति आती है, थॉट्स आते हैं, रास्ते मिलते हैं, पर कार्य तो आपको स्वयं को करना है, है ना।
ओके। हम्म।
दूसरी सबसे बड़ी चीज़ ये है कि महालक्ष्मी के साथ-साथ कुबेर जी भी धन वृद्धि के अंदर, dhan prapti के अंदर आपको बहुत सहायता देते हैं। तो कुबेर जी के भी बहुत सारे मंत्र हैं जो आपको गूगल पे मिलते हैं, अगर आप ढूंढेंगे। <clears throat> किताबों में आते हैं, किताबें अगर आप लेकर आते हैं तो आपको मिलते हैं उसके अंदर, तो आप उनका भी जाप कर सकते हैं जिससे कि आपको धन की प्राप्ति होती है।
ओके।
लेकिन इनकी एक नियमित संख्या होती है,
हम्म।
आपको उतनी संख्या तक करना होता है और ये एक नियम के साथ करा जाता है कि हमें सात्विक रहकर करना है, हम उस दिन मांस मदिरा नहीं छुएंगे, हम इतने दिन प्याज लहसुन नहीं खाएंगे।
ओके।
तो ये सारी चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है। तो बेटर यही है कि आप किसी गुरु से या किसी अच्छे ब्राह्मण से सलाह लेकर तभी इनका जाप आप आरंभ करें। जब भी आप कोई मंत्रोच्चारण करते हैं या ऐसी कोई चीज़ करते हैं तो आपको उस वक्त पर संकल्प लेकर उस कार्य को ज़रूर करना चाहिए।
अच्छा।
वो कोई भी ब्राह्मण आपको संकल्प दिला देगा, आप स्वयं ही करिए, लेकिन संकल्प लेकर वो कार्य करिए तो आपको उसका रिजल्ट थाउजेंड परसेंट नहीं लाख परसेंट मिलेगा, मिलेगा ज़रूर।
कोई भी चीज़ खाली नहीं जाती। हम जो बोल रहे हैं ना, ये सारे शब्द कहीं ना कहीं ब्रह्मांड में घूम रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो जब हम मंत्र पढ़ते हैं, हम मंत्रों का उच्चारण करते हैं, तो वो कहीं ना कहीं हमें ब्रह्मांड में ईश्वर से जोड़ते हैं। कोई भी पूजा पाठ, कोई भी आपका अच्छा कर्म, कोई भी आपके धर्म के रास्ते पे चलने वाला कार्य आपके लिए खाली नहीं जाता। वो आपको देर सवेरे सही आपको देता ज़रूर है। ठीक है। शुक्र को अच्छा करने के लिए आप ग्रीन कलर के पेन से अपने हाथ पर, यहाँ कलाई पर, जहाँ पर हम
ओके। सीधे हाथ में उल्टे हाथ में?
उल्टे हाथ में, जहाँ पर हम घड़ी बांधते हैं, यहाँ पर आप एक नंबर लिख सकते हैं 2171
ओके। Two one seven one.
Green colour से।
Okay.
और रात को आप मैनिफेस्ट करके सोइए कि मेरे धन के रास्ते खुल जाए, मेरे पास धन आने के स्रोत खुल जाए, मेरे पास जो धन को लेकर कमी है वो मेरी दूर हो जाए और मैं भी धनवान बन जाऊं। ऐसा लगातार 3 दिन करिए, आपको इसका फायदा ज़रूर मिलेगा।
टाइम भी अ, कुछ है?
रात को सोने से पहले,
बस सोने से पहले।
रात को सोने से पहले,
ओके।
ठीक है। तो ये छोटी-छोटी सी रेमेडीज़ होती हैं, अगर हम इनको करते हैं तो डेफिनेटली हमें इनसे अपने जीवन के अंदर बहुत सारे रास्ते मिलते हैं। अब देखो, ये सारा खेल ना एनर्जी का है, जिसके बेसिस पे ही हमारा मोबाइल चलता है।
हम्म। हम्म।
हमने जितना परसेंट बैटरी चार्ज करी है, हम उतनी देर ही मोबाइल को यूज़ कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
हंड्रेड परसेंट करी है तो हम हंड्रेड परसेंट यूज़ कर सकते हैं, ट्वेंटी परसेंट करिए तो ट्वेंटी परसेंट। अब क्या होता है कि जब आपके, आप कोई कलर यूज़ करते हो, ठीक है, अगर वो आपकी बॉडी के अनुसार नहीं है, मतलब आपके ग्रहों के अनुसार नहीं है, आपके ऑरा के अनुसार नहीं है, तो वो क्या करेगा कि आप हंड्रेड परसेंट चार्ज होकर अपनी ऊर्जा के साथ बैठ जाओ, वो आपके ऊर्जा को कम समय में ही आप कंज्यूम कर लेगा।
हम्म। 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 अच्छा।
अगर आप लाइट कलर्स यूज़ करोगे तो वही ऊर्जा आपकी देर तक काम करेगी। नेगेटिव कुछ नहीं करते, सिर्फ आपका टाइम कंज्यूमिंग जो है ना वो घटा बढ़ा देते हैं।
ओके। ओके।
मैं सब तरह के कलर्स पहनती हूँ, मुझे किसी कलर से कोई परहेज नहीं है, मुझे सब कलर पसंद है।
हम्म। सेम का सारे कलर ही पसंद है, बट सम टाइम।
लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मैं रेडिश टोन पहनती हूँ तो वो चीज़ मेरे अंदर उस चीज़ को बढ़ाती है।
हम्म।
हम्म।
वहीं अगर मैं लाइट कलर्स पे चली जाती हूँ, वाइट हो गया, ऑफ वाइट हो गया, लाइट ब्लू हो गया, तो मुझे ऐसा लगता है मैं बहुत जल्दी डल होती हूँ।
ओके।
एक बार हुआ, दो बार हुआ, चार बार हुआ, फिर जब बार बार हुआ ना तो समझ में आया कि ठीक है अवॉइड करो।
ओके।
कोशिश यही करो कि रेडिश टोन ही ज़्यादा रखो अपने आसपास।
तो बेसिकली आपको हर टाइम अवेयर रहना पड़ता है कि अवेयर रहेगा बंदा तभी समझ पाएगा ना कि ये प्रॉब्लम इस वजह से भी हो रही है। क्या कलर भी मैटर करते हैं?
कलर्स बहुत मैटर करते हैं।
नहीं, जैसे घर के कलर, इंटीरियर या एक्सटीरियर, ये भी पैसे से मैटर करते हैं?
हाँ हाँ, पैसे से भी मैटर करते हैं, आपके ग्रहों के साथ भी मैटर करते हैं।
ओके।
आपके ग्रह अगर आपके उन कलर्स को आपके लिए फेवरेबल नहीं बना रहा होगा तो आप कितनी भी मेहनत कर लीजिए, आप उतना पैसा नहीं कमा पाएंगे। कलर्स आपकी ऊर्जाओं को खींच लेते हैं ना, तो आपको दिक्कत तो आएगी।
ओके। कौन सा कलर पैसे को अट्रैक्ट करता है?
लाल कलर ज़्यादातर पैसे को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है, लेकिन डिपेंड पर्सन टू पर्सन हो जाता है, पर्सन टू पर्सन हो जाता है, क्योंकि लाल एक ऐसा रंग है जो हमेशा चीज़ों को अपनी तरफ खींचता है, पॉजिटिव चीज़ों को, तो इसलिए कॉमन कलर आप कह सकते हैं पिंक, रेड, कि ये ज़्यादातर अट्रैक्ट करता है इन चीज़ों को।
अच्छा, ये पर्सन टू पर्सन होता है। ओके। हम्म। ओके।
लेकिन अगर हम बात करें कि हर इंसान के लिए रेड है तो नहीं। हर दिशा क्या हर इंसान को पैसा देती है? नहीं। डिपेंड करता है कि आपकी कुंडली के अंदर आपको कौन सी दिशा से पैसा प्राप्त होता है।
हम्म।
अब लोग ऐसा कहते हैं कि साउथ बहुत खराब है, और आप पूरी दुनिया में घुमाइए साहब, ये मैंने एक बार अपने एक वीडियो में भी बोला था, आप पूरी दुनिया में घुमाइए, आपको हर सिटी का साउथ ही सबसे ज़्यादा लग्जीरियस, पैसे वाला, समृद्ध एरिया मिलेगा।
हम्म। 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 हम्म।
आप गुड़गांव का साउथ देख लीजिए, आप दिल्ली का साउथ देख लीजिए, आप नोएडा का साउथ देख लीजिए, आप जयपुर का साउथ देख लीजिए, आप हर सिटी का साउथ देख लीजिए, है ना।
हम्म।
तो ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ हर किसी के लिए बुरी हो जाए, person to person depend करता है चीज़ें।
okay।
साउथ बहुत समृद्ध दिशा है हर चीज़ के लिए, लेना आना चाहिए आपको।
हम्म।
अगर आपने लेना सीख लिया तो साउथ के अंदर तो खजाना है, कुछ भी निकाल सकते हैं आप वहां से, ज्ञान, पैसा, लग्जरी, यश। तो डिपेंड करता है कि आपके साथ वो चीज़ कितनी फेवरेबल है और कितनी नहीं है।
हम्म।
कई लोग अब मैं बहुत छोटा सा एग्जाम्पल बता रही हूँ, कई लोग दिल्ली के अंदर ही पैदा हुए, वहीं उन्होंने काम किया, लेकिन उनको सक्सेस नहीं मिली, और वही वो अचानक से आउट ऑफ इंडिया चले गए और वो स-, उनको सक्सेस मिल गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
वहाँ उन्होंने घर भी खरीद लिया, गाड़ी भी खरीद ली, अच्छी पोजीशन भी हो गई, लग्जरी भी मिल गई, सब कुछ लाइफ में मिलने लग गया।
हम्म।
तो डिपेंड करता है कि आपकी कुंडली आपको किस चीज़ के लिए फेवर करती है। बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है ब्लैक कलर अच्छा नहीं है, पर कई कई लोगों के लिए ब्लैक इतना ज़्यादा अच्छा होता है कि वो ब्लैक कलर की ही गाड़ी खरीदते हैं।
हम्म। हम्म। मैंने तभी आपसे आते ही पूछा था कि अ, घर के अंदर ब्लैक कलर कराना अच्छा होता है या नहीं?
आपकी कुंडली अगर फेवर कर रही है तो बिल्कुल अच्छा है।
ओके।
जिसके नाम से घर है, जो व्यक्ति उस घर का मालिक है, अगर उसको अगर फेवर कर रही है तो कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल करा सकते हैं आप, क्यों नहीं करा सकते?
हम्म। ओके। अच्छा, जिसके नाम पे होगा उसी के कुंडली के हिसाब से चलता है।
हाँ, कुंडली एक्चुअली वास्तु के साथ प्रभावशाली होती है ना, तो जिस व्यक्ति के नाम का घर होता है उसके अकॉर्डिंग अगर उस घर का वास्तु होगा तो वो ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देगा।
ओके। ओके।
तो बिल्कुल कर सकते हैं, अगर आपको ब्लैक कलर अगर आपको फेवर करता है तो क्यों नहीं कर सकते?
हम्म।
ब्लैक कलर में नज़र के लिए बचाने के लिए उसी ब्लैक का यूज़ किया जाता है साहब।
हम्म।
उसी ब्लैक कलर का धागा पैर में बांध के बड़ी से बड़ी नकारात्मक शक्तियों को दूर करने का कार्य करते हैं हम।
हम्म।
उसी काले रंग की गुड़िया घर के आगे टांग कर नजर बट्टू बना देते हैं हम। तो वो रंग कहाँ बुरा है? बुरा कुछ नहीं है, उसको समझने में अच्छा या बुरा है। आप उस चीज को प्रेजेंट कैसे कर रहे हैं, आपके साथ वो काम कैसे कर रहा है। कभी आप चलिएगा, मैं आपको मिलाऊंगी किसी एक पर्टिकुलर इंसान से, आप कभी मेरे साथ चलिएगा, उनकी लाइफ के अंदर आपको ब्लैक के अलावा कुछ नहीं मिलेगा, वो कोई और रंग पहनते ही नहीं है। और अच्छा खासा सक्सेसफुल व्यक्ति है वो अपने जीवन में। और कोई ये कहे कि सक्सेसफुल होने के बाद उस इंसान के अंदर संयम नहीं है, धैर्य नहीं है, तो जब आप उनसे मिलेंगे ना तो आप बोलेंगे मैंने इतना शांत और इतना सरल इंसान नहीं देखा अपने जीवन में। पर वो सिर्फ ब्लैक यूज़ करते हैं, उनकी हर चीज़ ब्लैक मिलेगी आपको। आपको उनको चाय का कप भी ब्लैक मिलेगा, सोफे भी आपको ब्लैक मिलेंगे, बाथरूम भी ब्लैक है। मतलब आप ब्लैक ऐसा देखोगे उनके जीवन में कि आप कहोगे ब्लैक ही ब्लैक, ब्लैक ही ब्लैक। वो सिर्फ ब्लैक और गोल्ड दो ही चीज़ें यूज़ करते हैं हर जगह।
ये भी कहीं ना कहीं अट्रैक्ट करता है ब्लैक और गोल्ड।
और कोई नेगेटिव आदमी नहीं है, इतनी पॉजिटिव बातें करेगा, भगवान की बातें करेगा, अध्यात्म की बातें करेगा। आप उस व्यक्ति के साथ बैठेंगे, आपको ऐसा लगेगा अरे यार ये बिल्कुल अलग ही दुनिया का, अलग ही लेवल का व्यक्ति है। तो डिपेंड करता है कि आप उस चीज़ की सकारात्मकता ले रहे हैं या आप उस चीज़ की नकारात्मकता ले रहे हैं।
हम्म।
जब नज़र लग जाती है तो हम यही काले धागे को सिद्ध करके बच्चे के गले में पहना देते हैं।
हम्म।
छोटे से बच्चे को यही काला धागा पहनाते हैं, उसके पैरों में भी काले रंग के काजल के डॉट्स लगाते हैं, यही काले रंग का सुरमा आंखों में लगाया जाता है।
हम्म।
तो काला रंग मेरे ठाकुर जी का काला रंग है। हाँ, काला नहीं है, वो श्याम वर्ण है, लेकिन आप जाकर देखिए वो आपको मूर्तियों में काले ही रूप में मिलेंगे, काली मूर्तियों में ही मिलेंगे।
हम्म।
तो क्या उनके अंदर पावर नहीं है? सबसे ज़्यादा पावर है, सबसे ज़्यादा पावर है। और तंत्र के अंदर सबसे बड़ी ताकत माँ काली, काला रंग है। तो साहब आप उस चीज़ को ले कैसे रहे? अब कुछ लोग उन उन चीज़ों से बहुत नकारात्मक चीज़ें निकाल लेते हैं, हम जैसे भक्त सकारात्मक ले आते हैं। तो लाने और आपको उसको अपनाने के ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से उसे अपने जीवन में उतार रहे हैं। कोई चीज़ बुरी नहीं होती है,
हम्म। करा के देख लेना चाहिए मतलब।
बिल्कुल करा लीजिए, मन है करा लीजिए, अपने हाथ में है ना।
उससे पता चल जाएगा क्या है। हाँ।
नहीं अच्छा लगा, नहीं सूट हुआ, फिर वापस से करवा लीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, थोड़ा सा अपना पैसा ही इधर उधर होगा, लेकिन मन की संतुष्टि हो जाएगी।
हाँ।
कुछ बहुत बड़ा हार्म नहीं होगा, ये मैं गारंटी दे रही हूँ कि सुबह और वो एकदम ऐसे ना कि भाई ऊपर से नीचे हो गया सब और सब तबाह हो गया, वो नहीं होगा।
हम्म। वैसे कलर कहीं ना कहीं ऐसे भी मैटर करते हैं कि अ, आप मतलब तबाह वाली जैसे आप बात बता रहे हो, तबाह भी हो जाती है कई चीज़ें कलर से।
आपका ऑरा अगर बहुत कमज़ोर है, आपकी उस समय दशा महादशा बहुत कमज़ोर चल रही है, आपका उस समय का जो फेज़ है वो कहीं ना कहीं आपको बहुत अंदर से वीक बनाए हुए है, तो डेफिनेटली कर जाती है, डेफिनेटली कर जाती है।
ओके। हम्म। और उससे कैसे उभरा जाए?
डिपेंड आपकी कुंडली क्या कहती है उस समय।
ओके।
अगर आप उस समय ऐसे दौर से चल रहे हैं जिसमें आप राहु से बहुत ज़्यादा प्रभावित हैं, तो आपको काला रंग डेफिनेटली दिक्कत देगा ही देगा।
हम्म। जैसे आप बता रहे थे मैम, उल्टे हाथ से और सीधे हाथ से पैसे देने वाली बात, तो उस पे, हाँ, उस पे बताओ आप कि क्या सीधे हाथ से कब पैसे देने चाहिए और उल्टे हाथ से कब पैसे देने चाहिए?
हाँ, ये एक बहुत ज़रूरी बात है। जब आप अपनी आ, कोई भी अच्छी चीज़ के लिए पैसा दे रहे हैं तो हमेशा सीधे हाथ से पैसा दीजिए।
ओके।
अच्छी चीज़ मतलब धर्म के नाम पर पैसा दे रहे हैं, किसी की सैलरी दे रहे हैं, किसी की मेहनत का पैसा दे रहे हैं, मतलब पैसा हमेशा जब भी किसी को बरकत के लिए देना है तो आपको बढ़ाने के लिए तो आपको सीधे हाथ से देना चाहिए।
ठीक है।
जब आप अपना कर्जा वापस कर रहे हो ना तो उल्टे हाथ से करिए, ताकि वो बढ़े ना, हमें उसमें बरकत नहीं चाहिए, वो घटना चाहिए।
अच्छा। ओके।
तो अगर आप अपना कर्जा उतार रहे हो तो आप उल्टे हाथ से दो, लेकिन अगर आप ये चाहते हो कि हम पैसा दे रहे हैं सामने वाले के लिए भी वो फले और हमारे लिए भी वो फले, तो हमेशा सीधे हाथ से पैसा देना चाहिए।
हम्म।
पैसा कभी भी उल्टे हाथ से नहीं देना चाहिए।
आज के टाइम में तो ऑनलाइन पैसे हो जाते हैं ट्रांसफ़र, उसमें भी कुछ मैटर है?
अब वो अलग अब वो अलग चीज़ें हैं, उसमें फिर बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं।
वो भी कुछ ऐसा है कि उल्टे हाथ से कोड मत लिखो या सीधे हाथ से कोड लिखो, ऐसा कुछ?
जैसे मैंने नहीं, अब कोई अगर लेफ्ट हैंड ही है तो वो तो बेचारा उसी से ही लिखेगा ना, वो क्या करेगा, उसकी तो मजबूरी है। पर डिजिटल मनी के अंदर ये चीज़ मेरी एप्लीकेबल नहीं है। मैं क्या करूं, जब हमारी ज्योतिष बनी थी तब ये डिजिटल वर्ल्ड नहीं था।
मैम कैश रखना ज़रूरी है? ले रखना चाहिए ना,
कैश रखना चाहिए, कैश रखना चाहिए, कैश रखना चाहिए।
क्योंकि आजकल की लाइफ इतनी डिजिटली हो चुकी है। मैं खुद अपने ऊपर ही बोल रहा हूँ कि मैंने दो साल से कैश ज़्यादा रखा नहीं अपने पास, क्योंकि
मैं आपको धन वृद्धि का ही एक छोटा सा और उपाय बताती हूँ। हालांकि वैसे ये हम होली पे या दिवाली पे ज़्यादातर कहते हैं कि ये करिए, लेकिन कोई अच्छी वो आती है, जैसे अभी अक्षय तृतीया जाके चुकी है तो उस पर भी करा था, पर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पर आप इस चीज़ को कर सकते हो।
हम्म। ओके।
अच्छे नवरात्रि आ गई या कोई अच्छा त्यौहार आ गया तो आप कर लो।
हम्म।
एक कलश ले लो, चाहे मिट्टी का ले लो, चाहे आप चांदी का ले लो, स्टील का मत लेना, ठीक है।
हम्म। ठीक है। ठीक है।
उसके अंदर आप कॉइन्स भर लो,
ठीक है।
उसके अंदर एक सुपारी, दो इलायची, रोली, चावल और चंदन लगा के उसको आप लाल कपड़े से बांध दो और उसके ऊपर हल्दी से स्वास्तिक बना दो, ठीक है।
ठीक है।
और इसे आप अपने घर के नॉर्थ ईस्ट में स्थापित कर दो। धन वृद्धि हमेशा होती रहेगी घर में, कर्जे नहीं बढ़ेंगे, बरकत होगी। पैसा कहीं रुका हुआ है, फंसा हुआ है, तो वो भी आपके निकलने के पूरे पूरे आपको आशीर्वाद ठाकुर जी की ओर से मिलेंगे।
इसे मंगल कलश भी कहते हैं, धनवर्षा कलश भी कहते हैं, लक्ष्मी कलश भी कहते हैं।
ओके। तो ये डे में किसी डे में रखना होता है या फिर कभी भी?
कोई अच्छी तिथि होनी चाहिए।
ओके।
तभी मैं कह रही हूँ ना, हम होली या दिवाली पे मेनली करवाते हैं इस कार्य को।
ओके।
पर आपने जो कहा कि पैसा रखना चाहिए, तो मैं उसके ऊपर आपको ये बता रही हूँ कि ये संचित करके हमेशा रखना चाहिए अपने पास।
चंद्रमा डिपिक्ट करता है ना कैश रखना?
कैश रखने से कहीं ना कहीं आप, चंद्रमा तो ठीक है अच्छा हो रहा है, लेकिन कैश रखने से कहीं ना कहीं ना आपके जीवन के अंदर
चंद्रमा अच्छा होता है। हम्म।
कुबेर जी का और महालक्ष्मी का आपके ऊपर हमेशा आशीर्वाद बना रहता है।
ओके।
आज की डेट में आपका पैसा कहाँ है? बैंक में।
बैंक में।
ठीक है, आप, आपके पास क्या है?
फोन।
ठीक है, राहु का इन्वॉल्वमेंट है सारी जगह आपके उस पर, तो कहीं ना कहीं ना डायरेक्ट आपका एक लिंक होना चाहिए अपनी धन के साथ में।
हम्म। हम्म।
तो थोड़ा बहुत कैश, बहुत तो नहीं आज रख सकते, सेफ नहीं है, पर थोड़ा बहुत आपको अपने पास ज़रूर रखना चाहिए।
हम्म।
जैसे लोग बिल्कुल पर्स खाली कर देते हैं, बिल्कुल अलमारियाँ खाली कर देते हैं।
हम्म।
खाली पर्स कभी नहीं रखने चाहिए, चाहे पुराना पर्स भी है ना, एक रुपये का सिक्का ही डाल के रखो, लेकिन डाल के रखो।
हम्म।
कभी भी अपने पर्सेस खाली मत रखिए, कुछ भी रख दीजिए उसके अंदर, पर रखिए ज़रूर। खाली पर्स मतलब धन।
डामाडोल है तुम्हारा।
हाँ
<laughs> धन नहीं है तुम्हारे पास फिर, और रुकेगा भी नहीं फिर वो कहीं ना कहीं।
हाँ हाँ,
तो मैम जहाँ पैसों की बात आती है ना, वहाँ पे उधारी भी आती है। तो कोई देता है और कोई लेता है। जो दे रहा है उसे वापस कैसे मिले, इसकी कोई रेमेडी है आपके पास? मतलब किसी ने जैसे फॉर एग्जांपल मैंने पैसे दे दिए और मेरे को पैसे नहीं मिल रहे मेरे को वापस, बहुत टाइम से एक्चुअली मेरे फंसे हुए हैं, <laughs> जो कोई देख रहा है तो दे दो, बट उसकी कोई रेमेडी है जिससे हम कोई मंत्र या कुछ ऐसा जिससे हम वो पैसे वापस ले सकते हैं?
बिल्कुल है। <clears throat> एक शुक्र यंत्र ले लीजिए।
शुक्री यंत्र, शुक्र यंत्र, ओके।
शुक्र यंत्र ये आपको तांबे का भी मिल जाता है, पंचधातु का भी मिल जाता है, चांदी पर भी मिल जाता है।
हम्म। ओके।
तो आपको जैसा भी जो आपकी पॉकेट आप अफोर्ड कर सकते हैं वो आप ले लीजिए। नहीं होता तो भोजपत्र पर भी बनकर मिलता है, तो भोजपत्र वाला ले लीजिए, वो आपको बहुत इजीली भी मिल जाता है और सस्ता भी होता है।
ओके।
उसे लेने के बाद उस व्यक्ति का नाम आपको 11 बार बोल देना है।
ओके।
ठीक है, और एक मिट्टी का पात्र लेना है जिसके अंदर आपको चावल भर देने हैं और उस चावल के ऊपर आपको ये शुक्र यंत्र रख देना है।
ओके।
इसके ऊपर आपको लगभग 100 ग्राम आपको शहद इसके ऊपर डाल देना है।
ओके।
ठीक है, शुक्रवार की रात्रि को ये कार्य होगा और ये सारा सामान जो है वो ले जाकर आपको किसी कच्ची जगह पर छोड़ देना है।
कच्ची जगह इन द सेंस?
कच्ची जगह इन द सेंस जहाँ पर आ, मिट्टी रहे, केवल पका हुआ नहीं होना चाहिए, वहाँ पे कुछ बना हुआ नहीं होना चाहिए, कच्ची ज़मीन, जंगल वंगल टाइप है ना, वहाँ जाकर आप छोड़ दीजिए।
Okay. ओके। जंगल वंगल टाइप कुछ? ओके।
और छोड़ते वक्त आप एक पानी की बोतल या पानी का लोटा अपने साथ लेके जाइए, हाथ में जल लीजिए, आप उस व्यक्ति का पुनः ग्यारह बार नाम लीजिए, फूंक मारिए और कहिए कि मेरा दिया हुआ धन मुझे वापस लौटाए। ऐसा करके आप क्लॉकवाइज उस पानी को उस पात्र के चारों तरफ छिड़क दीजिए। पीछे मुड़ के नहीं देखना है, चुपचाप वापस आ जाइए। सिर्फ एक शुक्र रात्रि को कर लीजिए ये कार्य।
हम्म।
शुक्ल पक्ष की शुक्र होगा, दो पक्ष होते हैं, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष। तो जो शुक्ल पक्ष का शुक्रवार होगा, अगर उस रात्रि को करेंगे तो ज्यादा सिद्धदायक होगा।
ओके। रात को टाइम भी होता है कुछ?
नौ बजे दस बजे
ओके।
ये कर लीजिए, इससे आपका दिया हुआ धन वापस आपको मिल जाएगा। दूसरी चीज, शनिवार की रात्रि को पीपल के पेड़ के नीचे एक गड्ढा खोद दीजिए, वहां पर आपको 27 दाने चावल,
अच्छा।
48 दाने काली उड़द की साबुत दाल उस गड्ढे के अंदर डाल देनी है और आपको उस व्यक्ति का नाम लेना है जिस व्यक्ति से आपको पैसे लेने हैं, और आपको उस गड्ढे को भर देना है मिट्टी से और उसके ऊपर आधा नींबू निचोड़ देना है।
बंद करके।
हाँ, और वापस आ जाना है।
और एक से ज़्यादा उधार हो तो सबका नाम ले दो।
फिर अलग अलग करिए, पहले का जब आ जाए तो अब दूसरा करिए, दूसरे का आ जाए तो तीसरा करिए, इस तरीके से करिए।
अच्छा, अलग अलग ही करना उन्हें।
एक कुबेर मणि आती है, मार्केट में मिलती है, अभिमंत्रित करी हुई कुबेर मणि भी अगर आप अपने पास रखते हैं, उसके कुछ नियम होते हैं रखने के, जैसे कि वो एक पर्टिकुलर हाइट पे रखी जाती है तभी वो वर्क करती है।
ओके। अच्छा।
ठीक है, तो अगर वो आप रखते हैं अपने पास में तो भी ऐसा कहते हैं कि धन जो है वो आपका किसी और के पास रह नहीं पाता, वो घूम फिर के आपके पास आपका धन लौट आता है।
अच्छा।
और किसी से उधार पैसे लेने हो तो इसका भी कुछ है?
लेने हो तो मतलब
<laughs> मतलब किसी को किसी से उधार पैसे लेने और वो दे नहीं रहा हो तो?
वो तो फिर देखना पड़ेगा कि आपकी कुंडली आपको कितना सपोर्ट कर रही है उस चीज़ के लिए। उपाय तो उसके लिए भी होते हैं, लेकिन जैसे बैंक से लोन लेना होता है तो उपाय तो उसके लिए भी होते हैं, लेकिन सबसे पहले चेक करना पड़ता है ना कि आपकी कुंडली कितना सपोर्ट कर रही है।
हम्म। हम्म। ओके।
अगर आपकी कुंडली सपोर्ट ही नहीं कर रही है और मैं आपको उपाय बता दूं तो कुछ नहीं होना।
हम्म। मैम आपके आपसे ना बहुत सारे तंत्र वगैरह की बातें हमने सुनी हैं एंड uh, मैं आज एक बार आपसे vashikaran के बारे में और जानना चाह रहा हूँ कि vashikaran क्या है, और क्योंकि ये बहुत आपने आपकी वीडियोस में भी मैंने बहुत देखा है किस किस चीज़ों से आप vashikaran कर सकते हैं, आपने बहुत बताया भी है थोड़ा थोड़ा करके, मैं पूरा नहीं देखा, थोड़ा थोड़ा देखा।
हम्म।
तो आज मैं मैम से पूछना चाहता हूँ कि मैम एक्चुअली में vashikaran होता है, पहले आप मेरे को ये बताओ।
होता है।
होता है, और किस किस चीज़ों से हो सकता है? मतलब छोटी सी, सबसे छोटी चीज़ क्या है जिससे आप vashikaran कर सकते हो?
चीनी का एक दाना।
चीनी का एक दाना। मीठा चीज़ों से होता है?
मीठी चीज़ों पे ज़्यादा असर करता है, मीठी चीज़ों से vashikaran ज़्यादा होता है।
ओके।
बाकी vashikaran वनस्पति, किसी भी वनस्पति के थ्रू हो सकता है। कोई भी मसाले, जैसे कि आपकी इलायची हो गई, लौंग हो गई, काली मिर्च हो गई, काजल से vashikaran होता है, सिंदूर से vashikaran होता है, इत्र से vashikaran होता है। आपने एक हमारे राजस्थान का एक बहुत फेमस हॉन्टेड जगह सुनी होगी, भानगढ़।
हम्म। हम्म।
ऐसा कहते हैं कि वहाँ शाम के बाद नहीं जाते करके।
हम्म हम्म।
तो भानगढ़ की जो रानी थी उनको vashikaran करने के लिए इत्र के द्वारा उनके ऊपर vashikaran करने की कोशिश की गई थी एक तांत्रिक द्वारा। जो उन्होंने, उनकी एक दासी थी वो थोड़ी जानकार थी इस बारे में, तो उनको पता लग गया था, तो उन्होंने पकड़ लिया था।
ओके।
तो इस तरह की बहुत सारी कथाएं हैं जिसमें vashikaran का बहुत जिक्र आता है। vashikaran बहुत जगह यूज़ किया जाता था प्रोटेक्ट करने के लिए, खुद को बचाने के लिए।
हम्म। हम्म।
vashikaran अब ठीक है, बदलते वक्त के साथ अब चीज़ें बदल गई हैं। बॉयफ्रेंड पे vashikaran कर दो, गर्लफ्रेंड पे vashikaran कर दो, फलाने के ऊपर vashikaran कर दो, वन नाइट स्टैंड हो जाए इसके लिए vashikaran कर दो। तो हर चीज़ का रूप बहुत गंदा कर दिया गया है, बहुत बदल दिया गया है। बट एक्चुअली vashikaran जो है वो हमारी रक्षा के लिए ही कुछ चीज़ें बनाई गई थी, सो that हम प्रोटेक्ट कर सके अपने आप को गलत चीज़ों से या गलत परिस्थितियों में। अगर आपके पास कुछ नहीं है तो आप सामने वाले को सम्मोहित करके अपना प्रोटेक्शन कर सकते हैं। जैसे बहुत सारे राजा जो हैं वो vashikaran कराते थे अपनी सेना को बचाने के लिए।
हम्म।
जब उनको ये लगता था कि अब मेरी हम हार जाएंगे और मेरी सेना मारी जाएगी, तो वो सामने वाले के ऊपर vashikaran करा देते थे, सामने वाली सेना पे, और अपनी सेना को हटा देते थे कि अब तुम भाग जाओ या चले जाओ यहाँ से, हट जाओ ताकि तुम बच जाओ।
हम्म। हम्म।
तो देखिए बहुत अलग-अलग स्थितियों में vashikaran को यूज़ करना बताया गया है। vashikaran जानवरों से प्रोटेक्शन के लिए भी बताया गया था,
हम्म।
ताकि जानवर जो हैं वो आपके ऊपर अटैक ना कर सके, वो आपकी बात से या आपके मंत्र से उसी समय मंत्र मुग्ध हो जाएं और वहीं पे बैठ जाएं, तो आप अपने आप को सेव कर सकें।
हम्म।
तो बहुत अलग-अलग देखिए तरीके हैं और बहुत अलग-अलग चीज़ें हैं।
हम्म।
तो vashikaran तो अपनी प्रोटेक्शन के हिसाब से ही बनाए गए थे कि आप अपने आप को नेगेटिव चीज़ों से या उन चीज़ों से प्रोटेक्ट कर सकें।
हम्म। हम्म।
पर वक्त के साथ बहुत चीज़ें बदल गई। कहते हैं ना, हर चीज़ का उपयोग से ज़्यादा दुरुपयोग होता है, तो उसी तरीके से तंत्र का, ब्लैक मैजिक का दुरुपयोग बहुत किया गया प्रयोग करने की बजाय।
हम्म। हम्म।
तो vashikaran बहुत तरह के होते हैं।
सब में एक ही तरीके का मंत्र, हर एक का अलग मंत्र होता है?
नहीं, हर एक का अलग मंत्र होता है, हर एक चीज़ का अलग मंत्र होता है। शाबर मंत्रों से vashikaran किया जाता है, माँ काली के मंत्रों से vashikaran किया जाता है। गणेश जी का एक बहुत सिद्ध मंत्र है जिसके अंदर मतलब ये बेसिकली राजाओं को दिया जाता था, राजा को या आ, मंत्रियों को, जिससे पूरी जो जनता है, जो उनकी पब्लिक है, वो उनके सम्मोहन में रहे, उनके कंट्रोल में रहे, तो पूरी दुनिया को vashikaran करने के लिए वो मंत्र बोला जाता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
आकर्षण का जैसे अलग मंत्र होता है, वैसे vashikaran के भी अलग-अलग मंत्र होते हैं। हर देवी का अपना एक मंत्र है, हर देवता का अपना एक मंत्र है, हर एक चीज़ का अलग तरीके से उपयोग करके। अच्छे हैं, आपकी नीयत अच्छी है, तो आप चाहे कितनी भी गलत तरीके से उस चीज़ को करें, लेकिन वो अच्छा ही फल आपको देगा। अगर आपने किसी का vashikaran किया तो आपको उसको रिपीट करना पड़ता है कुछ कुछ टाइम बाद।
हम्म।
तांत्रिक vashikaran के अंदर तो कोई लिमिट नहीं है, कोई लिमिट नहीं है। अगर आपने उसको ये कह दिया, जैसे उसमें भी दिखाया गया था मूवी में कि तुम कूद जाओ इसके अंदर, तो सामने वाला वही करेगा जो आप कहोगे।
हम्म। हम्म।
अब चाहे आप सामने वाले से ये कहो कि तू खुद का खून कर ले या तो किसी दूसरे का खून कर दे। पीरियड्स के ब्लड से vashikaran करवाते हैं,
ये तो पावरफुल होता है ना कुछ।
बहुत पावरफुल होता है, लेकिन बहुत डेंजरस भी तो होता है। सामने वाला इस हद तक चला जाता है कि उसकी कुछ नहीं कह सकते, वो इंसान बचेगा नहीं बचेगा कोई गारंटी नहीं है।
हम्म।